नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। मास्टर वीडियो की क्लासेस में दोस्तों आज हम कवर करेंगे पर्यावरण से संबंधित क्वेश्चनों को। तो जितने चैप्टर यहाँ से बनते हैं, लगभग यहाँ से इम्पोर्टेंट चैप्टर हम देखें तो पंद्रह चैप्टर बनते हैं, लेकिन मुख्य तौर पे हमें यहाँ पे पढ़ेंगे बारह चैप्टर को। दो चैप्टर कुछ करंट से रिलेटेड हैं जो कि दो हज़ार पाँच और सात के जो सर्वे रहे थे उनसे रिलेटेड है, तो उन चैप्टरों को हमने हटा दिया है। तो बारह चैप्टर मुख्य तौर पे कंप्लीट करेंगे। ये वीडियो हम जो बना रहे हैं फॉरेस्ट गार्ड को टारगेट करके बना रहे हैं, चाहे वो उत्तर प्रदेश फॉरेस्ट हो, राजस्थान फॉरेस्ट हो या फिर दिल्ली फॉरेस्ट हो। सारे फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम में ये वीडियो काम करेगा। आपको पता है उत्तर प्रदेश फॉरेस्ट में साठ क्वेश्चन जीके से पूछे जाएंगे, जहां से पाँच से सात क्वेश्चन आपको पर्यावरण से संबंधित देखने को मिलेंगे और पाँच से सात क्वेश्चन आपको यूपी जीके से देखने को मिलेंगे। तो इन टॉपिकों पे हमें ज़्यादा काम करना है। पूरा मास्टर वीडियो है दोस्तों, यहाँ से एमसीक्यू टाइप में कवर करेंगे, यानी कि चैप्टर वाइज कवर करेंगे। आप देख रहे हैं पारिस्थितिकी, ये पहला चैप्टर है हमारा। तो पारिस्थितिकी से जितने भी क्वेश्चन बनेंगे, बीस बने, पचास बने, उन क्वेश्चनों को हम कवर करेंगे। क्वेश्चन आपको देखने में कुछ टिपिकल लग सकते हैं क्योंकि सभी क्वेश्चन हायर यानी कि जो उच्च स्तरीय परीक्षाएं हैं उनमें पूछे गए, पीसीएस, सीडीएस और एसएससी, सीजीएल लेवल के क्वेश्चन है। तो यकीन मानिए अगर आपने पूरा वीडियो देखा है, कंप्लीट वीडियो को देखा है एक या दो बार, तो आपको परीक्षा में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी और बहुत कम चांस होंगे कि आप क्वेश्चन को गलत करके आएँ। जहाँ ज़रूरत होगी वहाँ हम परिभाषित भी कर देंगे क्वेश्चन को। आप वीडियो को अंत तक देखते रहिए। पीडीएफ की बात है तो हम पीडीएफ आपको ग्रुप में डाल देंगे। आप लोग सब ग्रुप में जुड़े हुए हैं, जो लोग ग्रुप में नहीं जुड़े हैं वो जल्दी से टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों पारिस्थितिकी का पहला चैप्टर और इससे बनने वाले एमसीक्यू को देखते हैं। वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए, पूरा टारगेट करके तैयारी कर रहे हैं फॉरेस्ट गार्ड की और बहुत जल्द आपको बता देंगे कि फॉरेस्ट गार्ड की एग्जाम की डेट क्या आने वाली है, क्योंकि हम आरटीआई डालने वाले हैं एक दो दिन में। तो इसके ऊपर जल्दी वीडियो लेकर के आएंगे, इसकी आप टेंशन मत लीजिएगा। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, दो भिन्न समुदायों के बीच संक्रांति क्षेत्र को क्या कहते हैं, यानी कि क्षेत्र क्या कहलाता है। क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों, बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। पूरी ल्यूसेंट को सॉल्व कर रहे हैं। ल्यूसेंट का जो पर्यावरण वाला बुक आता है कंप्लीट रूप से सॉल्व किया। यूपी पीसीएस दो हज़ार बारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आप देख रहे होंगे एसएससी सीजीएल दो हज़ार पंद्रह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो एक एक क्वेश्चन बहुत चुना हुआ क्वेश्चन है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो ये क्या कहलाता है दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा डी, इकोटोन कहलाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र किससे मिलकर बनता है? तो किससे मिलकर बनता है, डी आंसर इसका इसका सही हो जाएगा, जैवीय समुदाय और उसके निर्जीव घटक से मिलकर बनता है पारिस्थितिकी तंत्र।
चलिए क्वेश्चन अगला थर्ड, पारिस्थितिकी के अंतर्गत निम्नलिखित में से किन किन क्षेत्रों का अध्ययन किया जाता है? तो यहाँ से देखिए क्वेश्चन पे दो पे टिक लगा हुआ है, लेकिन सही आंसर इसका डी वाला है, यानी कि पहला, दूसरा और तीसरा, यानी कि तीनों का ही अध्ययन किया जाता है। चलिए फोर्थ क्वेश्चन को देखते हैं। पारिस्थितिकी अनुभ्रमण के कारण ग्रासलैंड में घास के स्थान पर वृक्ष नहीं लगाए जाते क्योंकि, इसका सही आंसर देखिए आप, कीट तथा कवक की उपस्थिति के कारण, इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन फाइव है, पारिस्थितिकी की किस शाखा के अंतर्गत जैविक और अजैविक समुदाय के मध्य अंतर संबंधों के वास्तविक और दृष्टिगोचर समस्याओं के निदान और निराकरण की युक्तियों का अध्ययन किया जाता है? तो इसका सही आंसर देखें तो बी हो जाएगा, व्यावहारिक पारिस्थितिकी। सिक्स क्वेश्चन को देखते हैं, पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र कहाँ पर है? बंगलुरु में स्थित है। क्वेश्चन सेवन है, पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक कौन से हैं, है ना? तो जैविक और अजैविक दो घटक होते हैं पारिस्थितिकी तंत्र के। बहुत ध्यान देना दोस्तों इस वाले पोर्शन में कम से कम पाँच से सात क्वेश्चन बनेंगे यहाँ से, बिल्कुल निश्चित तौर पे। सिक्सटी क्वेश्चन में से पाँच से सात क्वेश्चन यहीं से बनेंगे। यहाँ बन से बनने का मतलब है ये जो बारह तेरह चैप्टर हम सॉल्व करेंगे इनसे ही बनेंगे बिल्कुल। क्वेश्चन एट है, किसी क्षेत्र विशेष में समस्त जीवधारियों तथा सूक्ष्म जीवों के आपस में तथा उनके भौतिक पर्यावरण साथ पारस्परिक क्रिया क्रियाओं तथा अंतर संबंधों का अध्ययन निम्नलिखित में से किस शाखा के अंतर्गत आता है? इतना बड़ा क्वेश्चन है और बहुत छोटा आंसर है इसका, देखिएगा किसके अंतर्गत आता है ये? पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत, है ना। चलिए नाइन क्वेश्चन को देखते हैं। पारिस्थितिकी निम्नलिखित के बीच पारस्परिक संबंध का अध्ययन है, जीव और वातावरण, सही आंसर है इसका ये। क्वेश्चन टेन है, संरक्षण पारिस्थितिकी के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसका अध्ययन किया जाता है? तो किसका अध्ययन किया जाता है? प्राकृतिक संसाधनों के उचित प्रयोग तथा प्रबंधन का। कुछ क्वेश्चन तो आपके सर के ऊपर से जा रहे होंगे, लग रहा होगा आपको कि कहाँ से ही क्वेश्चन उठाए गए हैं, लेकिन ऐसे ही क्वेश्चन पूछने का ट्रेंड चला हुआ है, ध्यान रखना बिल्कुल। इलेवन क्वेश्चन, पारिस्थितिकी शब्द को परिभाषित करने वाले पर्यावरणविद कौन थे? तो कौन थे? अर्नेस्ट हैकले थे ये। क्वेश्चन ट्वेल्व है, डार्विन का उद्विकास का सिद्धांत आधारित है, तो किस पे आधारित है दोस्तों ये? उत्परिवर्तन पर आधारित है। इसको समझिए, डार्विन का उद्विकास सिद्धांत किस पर आधारित। देखिए डार्विन ने आपको पता है कि चयनवाद का सिद्धांत दिया था। डार्विन की थ्योरी ये थी, डार्विन ने कहा था कि ना तो भगवान है और ना भगवान जैसी कोई चीज़ होती है ना। प्रकृति जिसको जिंदा रखना चाहती है उसको जिंदा रखती है और जिसको मारना चाहती है उसको मार देती है। कहने का मतलब ये हुआ कि प्रकृति को जब तक जिस चीज़ की ज़रूरत है तब तक उसको रखती है और जब उसकी ज़रूरत ख़त्म हो जाती है तो उस चीज़ को नष्ट कर देती है। यानी कि यही प्राकृतिक के चयनवाद में डार्विन ने समझाया है, तो ये उसी से संबंधित है। चलिए थर्टीन क्वेश्चन को देखते हैं। पारिस्थितिकी के अध्ययन किया जाता है, तो देखिए इन तीनों पे किया जाता है ना, जगत, सजीव जगत का, वनस्पति जगत का और निर्जीव जगत का।
अगला क्वेश्चन है फोर्टीन, पारिस्थितिकी की किस शाखा के अंतर्गत विभिन्न आवासों एवं जानवरों के विवरण एवं सामुदायिक इकाई का अध्ययन किया जाता है, है ना? तो किसका किया जाता है? सामुदायिक पारिस्थितिकी का अध्ययन किया जाता है। फिफ्टीन क्वेश्चन है, डार्विन के उद्विकास के सिद्धांत के अनुसार जीवों में भिन्नताएं निम्नलिखित में से किन कारणों से उत्पन्न होती हैं? तो किससे उत्पन्न होती हैं? प्राकृतिक वर्ण से उत्पन्न होती हैं। क्वेश्चन सिक्सटीन है, विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत पर्यावरण एवं विभिन्न जीवों के अंतर संबंधों का अध्ययन किया जाता है? तो किसके अंतर्गत किया जाता है ये? पारिस्थितिकी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन सेवनटीन है, चार्ल्स डार्विन के प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत में निम्नलिखित में से किसे शामिल नहीं किया गया है ना? तो नहीं किया गया दोस्तों अनु उत्पादक समय से अधिक उत्पादन, सी आंसर सही होगा इसका। क्वेश्चन एट्टीन है, पारिस्थितिकी प्रणाली उपयुक्त है, है ना? तो किसके लिए उपयुक्त है? पारिस्थितिकी प्रणाली में भविष्य में होने वाले परिवर्तन की जांच में, इसका सही आंसर है ये। क्वेश्चन नाइनटीन है, पारिस्थितिकी विज्ञान में किसका अध्ययन होता है? तो वातावरण ई का अध्ययन होता है, है ना? ध्यान रखना इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन ट्वेंटी है, ट्वेंटी क्वेश्चन को समझने से पहले दोस्तों आपके दिमाग में कंफ्यूजन चल रहा होगा, उसको पहले दूर कर देते हैं। आपको लग रहा होगा कि ये पर्यावरण जीव विज्ञान से किस तरह से अलग होता है ना। आपको कुछ लोग इसको रिलेट करते हैं जीव विज्ञान से, तो जीव विज्ञान से ये थोड़ा सा अलग होता है। आप समझिए कैसे अलग होता है। देखिए, पारिस्थितिकी जो शब्द बना है, मिलकर बना है दोस्तों, दो शब्दों से, दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है ना, ओइकोस और लोगोस। ओइकोस का मतलब होता है रहने का स्थान और लोगोस का मतलब होता है उनका अध्ययन। क्लियर हो गया? अब समझिए, देखिए जीव विज्ञान में हम क्या करते हैं। जीव विज्ञान में हम करते हैं चीज़ों का इंटरनल अध्ययन, यानी कि कोई जीव है उसका हम इंटरनल अध्ययन करते हैं, जीव विज्ञान के अंतर्गत करते हैं। लेकिन परिस्थितिकी के अंतर्गत जो हम करते हैं उसके रहने का अध्ययन करते हैं, यानी कि वो रहता कैसे है, है ना, उसके रहने का स्थान क्या है, वो किस तरह से अपनी दिनचर्या को पूरा करता है, इन सब का जो अध्ययन करते हैं तो किसी भी जीव या निर्जीव, आप समझ रहे हैं, किसी भी जीव व्यक्ति का, किसी भी जीव का मतलब व्यक्ति भी आ जाता है उसमें, या फिर किसी निर्जीव वस्तु का जो अध्ययन हम करते हैं वो पारिस्थितिकी के अंतर्गत आता है। और उसी जीव या निर्जीव का जब अध्ययन हम इंटरनली करते हैं तो वो जीव विज्ञान के अंतर्गत जाता है। क्लियर हो गया? तो इसको जीव विज्ञान से रिलेट नहीं करना है आपको। क्वेश्चन ट्वेंटी देख लेते हैं। पर्यावरण एवं वहाँ के समुदायों के अंतर संबंधों का अध्ययन किया जाता है। देखो है ना, तो पर्यावरण एवं वहाँ के समुदायों के अंतर संबंधों का जो अध्ययन किया जाता है वो पारिस्थितिकी विज्ञान में आता है। क्लियर हो गया, ना कि जीव विज्ञान में आता है।
ट्वेंटी वन क्वेश्चन को देखते हैं। विश्व का वह भाग जहां मानव अधिवास स्थायी है, है ना, जहां मानव स्थायी रूप से रहता है उसको हम क्या कहते हैं उस क्षेत्र को? तो उस क्षेत्र को हम क्या कहते हैं? एक्यूमेन कहते हैं। सीजीएल 2011 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ट्वेंटी टू क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक पद केवल जीव द्वारा ग्रहण किए गए दिक स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है? तो कौन करता है? पारिस्थितिकी कर्मता। बी आंसर ठीक होगा इसका। चलिए ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन को देखते हैं। पर्यावरण प्रतिफल है, है ना, तो पर्यावरण जो प्रतिफल होता है भौतिक तत्व का, जैविक तत्व का और अजैविक तत्व का, यानी कि ये सही है तीनों आंसर। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन स्वयं पारिस्थितिकी के लिए सही है? तो ए विकल्प जो है दोस्तों ये बिल्कुल सही आंसर है, ये पृथक जातियों के पर्यावरण से संबंधों का अध्ययन है। चलिए ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन को देखते हैं। पारिस्थितिकी के जनक हैं, तो अभी हमने इस क्वेश्चन को कंप्लीट किया है। अब ये दो बार इसलिए आ गया क्योंकि यहाँ अलग परीक्षा में पूछा गया था और वहाँ अलग परीक्षा में पूछा गया था। ट्वेंटी सिक्स जो कि हमारे इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन रहेगा। क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स है, पारिस्थितिकी अनुक्रमण के चार महत्वपूर्ण चरण हैं, है ना, तो चार महत्वपूर्ण चरण कौन कौन से हैं वो आपको चुन के इसमें से बताना है, है ना। झारखंड पीसीएस में दो हज़ार आठ में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए दूसरा, पहला, तीसरा और चौथा, है ना, ये है इनका सही क्रम। चलिए चैप्टर अगला देख लेते हैं दोस्तों। चार पांच चैप्टर तो आपको बहुत ध्यान से देखने हैं। फॉरेस्ट गार्ड वालों का कह, कहने का मतलब हमारा ये है कि पांच चैप्टर आपको बहुत ध्यान से देखते हैं, जो कि हमने अभी कवर किया है, ये वाला प्रदूषण वाला, जैव विविधता वाला, बायोम वाला और वन्यजीव संरक्षण वाला। ये पांच चैप्टर तो आपको बिल्कुल रटने हैं, यहाँ से क्वेश्चन खूब अच्छे खासे बनेंगे। चलिए चैप्टर टू कवर करते हैं। चैप्टर टू है दोस्तों पारिस्थितिकी तंत्र। अभी हमने समझा कि पारिस्थितिकी क्या होता है, अब समझेंगे पारिस्थितिकी तंत्र क्या होता है, यानी कि पारिस्थितिकी सिस्टम क्या होता है, इकोलॉजी सिस्टम क्या है, यानी कि तंत्र। तंत्र का मतलब ये कि कौन कौन पारिस्थितिकी क्षेत्र में अब आते हैं, समुद्र, घास के मैदान, ये सब आप इसमें पढ़ेंगे। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं यहाँ से। पहला क्वेश्चन है, सबसे स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है ना, तो इसका आंसर आपको पता होना चाहिए कौन सा है, समुद्र है ना। डी आंसर इसका बिल्कुल सही होगा, सबसे स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र माना जाता है ये। क्वेश्चन सेकंड है, एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं दोस्तों इसे? बी आंसर ठीक हो जाएगा, पारिस्थितिकीय पदछाप। चलिए क्वेश्चन थर्ड देखते हैं। भारत में पारिस्थितिकी असंतुलन का निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रमुख कारण है? पारिस्थितिक असंतुलन का जो कारण आप देखते हैं भारत में सबसे ज्यादा वो वनों उन्मूलन है, यानी कि वृक्षों की अंधाधुंध जो कटाई की जा रही है।
चलिए फोर्थ क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक विश्व का विशालतम पारिस्थितिकी तंत्र है? देखिए इस क्वेश्चन को पहले नंबर पे भी डिस्कस किया था हमने, तो ये क्वेश्चन आपसे कई बार पूछा जाएगा, यानी कि घुमा फिरा के कई तरह से पूछा जाएगा। इसका आंसर हमेशा यही रखना है आपको, समुद्र। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन फाइव देखते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है, है ना। वैसे तो ये पारिस्थितिकी तंत्र के छोटे छोटे उदाहरण सभी हैं, है ना, वायु, जल, तालाब, मृदा, लेकिन मुख्य कारण अगर हम देखें तो डी आंसर बिल्कुल ठीक होगा यहाँ से, यानी कि मृदा। क्वेश्चन सिक्स देखते हैं, कौन जीवीय कारक नहीं है, है ना। तो जीवीय कारक नहीं है तो कौन सा नहीं है दोस्तों? प्रस्तर जो है वो जीवीय कारक नहीं होता है। चलिए क्वेश्चन सेवन देखते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना में निम्नलिखित दिए गए संगठनों संगठकों में से किस संगठकों का योगदान रहता है ना। तो देखिए सभी का योगदान रहता है, आप देखेंगे यहाँ से तो, है ना, जैविक अजैविक ऊर्जा, ये सभी पारिस्थितिक तंत्र की संरचना में अपना योगदान देते हैं। चलिए क्वेश्चन एट देखते हैं। क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा दोस्तों, क्वेश्चन एट। क्वेश्चन एट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक परितंत्र शब्द का सर्वोत्कृष्ट वर्णन है, है ना। तो चारों विकल्पों को आपको पढ़ना है, जो विकल्प आपको बेस्ट लग रहा है उसको आप चूज कीजिएगा। चलिए सी आंसर इसका बिल्कुल ठीक हो जाएगा, जीवों का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरण जिसमें वह रहते हैं, इसको हम परितंत्र कह सकते हैं, इकोसिस्टम कह सकते हैं। सी वाले का बिल्कुल सही आंसर है ये। नाइन क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य मनुष्य द्वारा किया जाने वाला है जो पारिस्थितिकी संतुलन में बाधा डालता है? तो आप समझ गए होंगे कि इसका आंसर क्या होना चाहिए, है ना, लकड़ी का काटना। सी आंसर बिल्कुल ठीक है यहाँ से। चलिए क्वेश्चन टेन देखते हैं। क्वेश्चन टेन है, निम्न में से कौन पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में सही नहीं है, है ना। तो इन चारों में से आपको देख के बताना है कि कौन सा सही नहीं है। ये एक बंद परितंत्र होता है, है ना, ये एक बंद सिस्टम होता है, लेकिन ऐसा नहीं है, तो यही वाला गलत है, सी वाला इसका। चलिए क्वेश्चन इलेवन देखते हैं, एक भौगोलिकीय क्षेत्र में सभी पारिस्थितिकीय तंत्रों को एक साथ लेकर एक अधिक बड़ी यूनिट बनाते हैं, इसको क्या कहते हैं? तो इसको क्या कहते हैं दोस्तों? जैव मंडल कहते हैं। क्या कहते हैं? जैव मंडल। ए आंसर ठीक होगा यहाँ से। यहाँ से जो हम कवर कर रहे हैं अस्सी क्वेश्चन कवर करेंगे, यानी पारिस्थितिकी तंत्र से हम कितने क्वेश्चन कवर करेंगे? अस्सी क्वेश्चनों को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन ट्वेल्व है, निम्न में से एक संसार का विशालतम पारिस्थितिकी तंत्र बनाते हैं, है ना। तो कौन बनाते हैं दोस्तों? अभी इस क्वेश्चन को हमने डिस्कस किया, लेकिन अब दूसरी तरीके से ये पूछा जा रहा है, तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा? महासागर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाश सुग्राही कारक के रूप में निम्न में से कौन काम करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों पर्ण हरित, यानी कि क्लोरोफिल। ठीक है, चलिए क्वेश्चन फोर्टीन को देखते हैं। निम्न में से कौन सा एक सरित, जिसे हम लोटिक कह सकते हैं, पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण नहीं है? तो इन चौदह चौदहवें क्वेश्चन का जो आंसर है, इसका सही आंसर आपको बताना है कि परिस्थितिक तंत्र का इनमें से कौन सा उदाहरण नहीं होगा, है ना। तो तालाब दोस्तों पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण नहीं होगा, है ना। ये आंसर यहाँ से सही हो जाएगा।
है ना। ये देखो क्वेश्चन को पढ़िए, तालाब वैसे होता है लेकिन ये कह रहा है सरित लोटिक, है ना, यानी कि चलता फिरता है ना, तालाब का पानी कभी चलता फिरता नहीं है, है ना। मुहाना, लैंगून और सरिता, इनका पानी चलता रहता है। तो ये इसका सही आंसर ये हो जाएगा यहाँ से। क्वेश्चन 15 को देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक कौन सा किसी परिस्थितिकी तंत्र में एक दिशीय प्रवाह दर्शाता है ना। तो कौन दर्शाता है दोस्तों? ये बी आंसर ऊर्जा, है ना, यहाँ से हो जाएगा आंसर बी। चलिए 16 क्वेश्चन को देखते हैं, पारिस्थितिक तंत्र में उच्चतम पोषण स्तर प्राप्त होता है, प्राप्त है, है ना, उच्चतम पोषण स्तर किसको प्राप्त है, कहने का ये मतलब है इसका, तो ये सर्वाहारी को प्राप्त है दोस्तों। डी आंसर ठीक होगा यहाँ से। इस वाले टॉपिक पे भी डिस्कस करेंगे आगे जब हम पढ़ेंगे ऊर्जा प्रवाह, यानी परिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा प्रवाह किस तरीके से होता है, तो उसमें हम इसको अच्छे से डिस्कस कर लेंगे। 17 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मूल तत्व पत्ते के हरे वर्णक में स्थिर स्थित रहता है, है ना। तो क्या रहता है दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा बी वाला, है ना, फॉस्फोरस, 17 का बी। चलिए क्वेश्चन 18 देखते हैं, निम्न में से कौन सा जोड़ा सही है, है ना। तो इनमें से आपको देख के बताना है कौन सा जोड़ा सही हो जाएगा, तो डी आंसर दोस्तों इसका बिल्कुल सही है। चलिए 19 क्वेश्चन को देखते हैं, निम्न में से कौन सा सबसे अधिक स्थिर परिस्थितिकी तंत्र है। तो सबसे स्थिर वही क्वेश्चन बार बार हमसे पूछा जा रहा है अलग अलग तरीके से, एसएससी 2013 में पूछा हुआ है, तो बी आंसर हो जाएगा। 20 क्वेश्चन को देखते हैं, परितंत्रों की घटती उत्पादकता के क्रम में उनका निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम सही है। तो आपको सही आंसर बताना है तो बता देते हैं हम, इसका सही आंसर हो जाएगा सी, मैंग्रोव, घास स्थल, झील और महासागर, ये इनका घटता क्रम है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 21, परितंत्रों में खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, है ना। तो विचार करना है हमें, यहाँ पे तीन स्टेटमेंट हमें दिए हुए हैं और इनमें से हमको जो सही लगेगा वो चूज करना है। तो देखिए केवल फर्स्ट यहाँ से दोस्तों सही होगा। खाद्य श्रृंखला उस क्रम का निर्देशन करती है जिसमें जीवों की एक श्रृंखला एक दूसरे के आहार द्वारा पोषित होती है। तो फर्स्ट आंसर बिल्कुल सही है यहाँ से। चलिए 22 क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम परिस्थितिकी तंत्र है, है ना। तो कृत्रिम परिस्थितिकी तंत्र आपको बताना है, सही आंसर हो जाएगा दोस्तों बी, है ना। जो फसलें होती हैं एक तरह से कृत्रिम तरीके से हम इसको कह सकते हैं, क्योंकि फसलें उगाने का काम जो करते हैं हम करते हैं, यानी कि जो मनुष्यों के द्वारा उगाई जाती हैं। 23 क्वेश्चन को देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, है ना। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधे के किस भाग में होती है? क्वेश्चन बहुत अच्छा, ध्यान दीजिएगा। बी आंसर देखिए दोस्तों, इसका सही आंसर है पौधे की हरी पत्तियों के द्वारा। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो होती है पौधे की हरी पत्तियों में ही होती है। 24 क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के विपरीत दिशा में संपन्न होती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आपको सभी अच्छे लगेंगे, ठीक है ना। देखिए डी आंसर जो लकड़ियों का जलना बिल्कुल अलग है, अब पूछ ही रहा है कि विपरीत दिशा में कौन सा हो जाएगा इसका आंसर, तो डी आंसर बिल्कुल ठीक है यहाँ से।
ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा परिस्थिति तंत्र सबसे अधिक स्थायी है, है ना। तो बार बार ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। बी आंसर हो जाएगा। देखिए एलडीसी 2009 और सीटेट 2013 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन 26, प्राकृतिक तंत्र का विकास कहलाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों सी वाला। चलिए 27 क्वेश्चन को देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, है ना। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किस भाग में, यानी कि अब की बार पूछा है केंद्रक में, हरित लवक में, माइटोकॉन्ड्रिया में, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सी आंसर दोस्तों बिल्कुल सही आंसर है ना। पौधे के जो हरा, हरा भाग होता है, हरा भाग कहाँ होता है, पत्तियों में ही होता है, तो हरित लवक में हो जाएगा इसका सही आंसर। आप ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जाता है। ट्वेंटी एट क्वेश्चन को देखते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र का कौन सा कार्यात्मक इकाई नहीं है। तो कार्यात्मक इकाई देख के बताओ दोस्तों कौन सा नहीं होगा, तो बी आंसर हो जाएगा यहाँ से सही, यानी स्थिरीकरण। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी नाइन, मृत जीवी जीव निम्नलिखित में से किस पर निर्भर रहते हैं। तो किस पर निर्भर रहते हैं दोस्तों, मृत एवं अपघटित पदार्थों पर निर्भर रहते हैं। सी आंसर ठीक होगा यहाँ से। थर्टी क्वेश्चन को देखते हैं, वह पारिस्थितिकी तंत्र जिसका आसानी से ह्रास हो सकता है एवं यदि ह्रास करने वाली शक्तियों की प्रभाविता समाप्त हो जाती है तो वह तंत्र उतनी ही आसानी से संतुलित अवस्था को प्राप्त कर लेता है कर लेता है वह कहलाती है, है ना। तो क्या कहलाती है? अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी पूछा हुआ क्वेश्चन है एसएससी एफसीआई 2011 में। तो सही आंसर हमें इसका बताना है, तो डी आंसर दोस्तों यहाँ से बिल्कुल ठीक होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, शेर, पक्षी, सांप एवं वृक्ष ये क्या हैं, इनमें से आपको देख करके बताना है। तो जैविक कारक होते हैं, क्या होते हैं, जैविक कारक होते हैं। थर्टी टू क्वेश्चन को देखते हैं, वे जीव जो हमारे आहार तथा जीवन निर्वाह के लिए दूसरे जीवित जीवों पर निर्भर रहते हैं क्या कहलाते हैं। तो क्या कहलाते हैं दोस्तों, इसका सही आंसर हमें बताना है, सी आंसर ठीक हो जाएगा। क्या कहलाएगा, सर्वाहारी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी थ्री थर्टी थ्री क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा, इस क्वेश्चन को हम अभी डिस्कस किए हैं ना, इसका सही आंसर सी हो जाएगा। घटते क्रम में पूछ रहा है पारिस्थितिक तंत्र का उत्पादकता का जो क्रम है, तो मैंग्रोव, घास मैदान, झील और समुद्र, ये इसका बिल्कुल सही क्रम है। चलिए थर्टी फोर क्वेश्चन को देखते हैं। थर्टी फोर क्वेश्चन, दिन के समय हरे पौधे कार्बन डाइऑक्साइड के स्थान पर ऑक्सीजन वातावरण में छोड़ते हैं, इसका प्रमुख कारण क्या है। तो इसका प्रमुख कारण है दोस्तों डी वाला आंसर है ना। दिन के समय श्वसन क्रिया की तुलना में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया तीव्र गति से संपन्न होती है। चलिए थर्टी फाइव क्वेश्चन को देखते हैं, प्राकृतिक तंत्र के विकास की व्याख्या की जाती है, है ना। तो इसका सही आंसर देखिएगा आप कौन सा होगा, तंत्र की कार्य प्रणाली के आधार पर, उपविकास के आधार पर, तंत्र के स्वयं संतुलित विकास के आधार पर, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों डी, उपरोक्त में से कोई भी नहीं, नहीं सॉरी सी आंसर इसका ठीक होगा, माफी चाहते हैं, सी आंसर इसका सही होगा, तंत्र के स्वयं संतुलित विकास के आधार पर। थर्टी फाइव का सी आंसर। चलिए अगला देखते हैं थर्टी सिक्स, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी गैस उत्सर्जित होती है। तो बहुत आसान क्वेश्चन है दोस्तों, है ना, ऑक्सीजन होती है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन, ए आंसर।
चलिए थर्टी सेवन क्वेश्चन को देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान ऑक्सीजन उत्सर्जित होती है, है ना, ऑक्सीजन उत्सर्जित होती है, तो किससे उत्सर्जित होती है ऑक्सीजन? एच टू ओ से। बी आंसर ठीक होगा। थर्टी एट क्वेश्चन को देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में इस विकल्प यानी वाक्य को पूरा करना है हमें, तो ए आंसर देखिए इसमें सही होगा। थर्टी एट में ए लगाइए। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में प्रकाश ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है, तो ए विकल्प बिल्कुल ठीक हो जाएगा। चलिए थर्टी नाइन क्वेश्चन को देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है, है ना, तो प्रकाश संश्लेषण की सबसे ज़्यादा आवश्यक जो होती है दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड होती है। चलिए फोर्टी क्वेश्चन, पर्णहरित में कौन सा रासायनिक तत्व होता है? तो पर्णहरित में कौन सा रासायनिक तत्व होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या होता है दोस्तों? बी आंसर दोस्तों सही हो जाएगा, फास्फोरस, है ना। चलिए फोर्टी वन क्वेश्चन को देखते हैं। वह प्रक्रिया जिसके द्वारा पौधे अपना भोजन बनाते हैं उसको हम क्या कहते हैं, उस प्रक्रिया को, है ना, तो उसको क्या कहते हैं? प्रकाश संश्लेषण। सी आंसर ठीक हो जाएगा। चलिए फोर्टी टू क्वेश्चन को देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपन्न होती है, तो पूछ रहा है नीले एवं लाल रोशनी के क्षेत्र में, हरे एवं पीले रोशनी के क्षेत्र में, नीले एवं नारंग। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कई बार परीक्षाओं में ये पूछा गया, यहाँ एक बार दे रखा है, लेकिन ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है, ध्यान रखिएगा, है ना। तो नीले एवं लाल रोशनी के क्षेत्र में ए आंसर बिल्कुल ठीक होगा इसका यहाँ से। चलिए फोर्टी थ्री क्वेश्चन को देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पर्णहरित की भूमिका क्या होती है, पूछने का ये मतलब है उसका। तो बी आंसर देखिए यहाँ से सही होगा, प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करने में। चलिए फोर्टी फोर क्वेश्चन को देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान निम्नलिखित में से किस गैस का अवशोषण होता है, है ना, तो पूछ रहा है कि किस गैस का अवशोषण होता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड का तो अवशोषण करते हैं पौधे, बी आंसर ठीक हो जाएगा। फोर्टी फाइव क्वेश्चन को देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान सबसे पहले किस यौगिक का निर्माण होता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। सबसे पहले क्या होता है? फास्फोग्लिसरिक अम्ल का निर्माण होता है। यहाँ से सी आंसर ठीक होगा दोस्तों फोर्टी फाइव का। फोर्टी सिक्स क्वेश्चन को देखते हैं। किसी एक भौगोलिक क्षेत्र के सभी पारिस्थितिक तंत्र को बेहद रूप में क्या कहते हैं? तो हम बेहद रूप से अगर देखें तो उसको हम जीव मंडल कह देते हैं, जब वो बहुत बड़ा क्षेत्र हो जाता है। तो लोटिक परिस्थितिक तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण नहीं है? इस क्वेश्चन को हमने अभी डिस्कस किया था, जिसमें हमने बताया कि इसका सही आंसर तालाब होगा, तो पॉन्ड भी हम तालाब को ही कहते हैं। फोर्टी सेवन का ये आंसर ठीक हो जाएगा। फोर्टी एट क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक दिशा में प्रभावित होने वाला प्रवाहित होने वाला पारिस्थितिकी तंत्र है? तो क्या है दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अभी इस क्वेश्चन को फिर हमने डिस्कस किया था ना, ऊर्जा, इससे पहले भी कर किया था, तो ये उस टाइम अलग परीक्षा में पूछा गया था, इस बार एलडीसी दो हज़ार तेरह में पूछा गया है। चलिए क्वेश्चन फोर्टी नाइन, परितंत्र में खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस प्रकार का जीव अपघटक जीव कहलाता है ना, तो किस प्रकार का जीव अपघटक जीव कहलाता है? इनमें से आपको देखिए तीन स्टेटमेंट है आपके सामने, विषाणु, कवक और जीवाणु। इनमें से अगर जो आंसर आपको सही लग रहा है उसको चुनना है, जो सही आंसर आपको लग रहा है, ठीक है। तो सी हो जाएगा पहला और तीसरा, है ना, विषाणु और जीवाणु, यानी कि सी आंसर को यहाँ से चूज करिएगा।
चलिए, एक कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र निरूपित किया जाता है तो कहाँ से किया जाता है दोस्तों? कृषि भूमि के द्वारा, जिस पर हमने फसल अभी जिसका आंसर आप बता रहे थे हम, तो बी आंसर ठीक होगा। चलिए फोर फिफ्टी वन क्वेश्चन को देखते हैं। एक भौगोलिकीय क्षेत्र में सभी पारिस्थितिकीय तंत्रों को एक साथ लेकर एक अधिक बड़ी यूनिट बनाते हैं, इसको क्या कहते हैं? तो इसको हम क्या कहते हैं? जैवमंडल कहते हैं। ये क्वेश्चन भी कई बार आप देख रहे होंगे इस क्वेश्चन को कि रिपीट हो रहा है, लेकिन रिपीट इसलिए हो रहा है क्योंकि वो आपको दिखाना चाह रहा है कि ये क्वेश्चन इसी तरीके से इन इन परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो एस एस सी दो हज़ार तेरह में पूछा गया है। चलिए फिफ्टी टू क्वेश्चन को देखते हैं। विश्व का वह भाग जो मानव अधिवास के लिए बिल्कुल अनुपयुक्त है, है ना, बिल्कुल अनुपयुक्त है। देखिए इससे पहले हमने इस क्वेश्चन को डिस्कस नहीं किया था, इस जैसे क्वेश्चन को डिस्कस किया था, है ना। तो वो है कि मानव अधिवास के लिए उपयुक्त है, तो उसको हमने क्या कहा था? पारिस्थितिकीय पदछाप कहा था। और इसको जो बिल्कुल अनुपयुक्त नहीं है मानव अधिवास के लिए, उसको हम क्या कहते हैं? एक्यूमेन कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्यूमेन कहते हैं। बहुत ध्यान रखिएगा इस तरह के क्वेश्चन को, हायर एग्जाम जो होते हैं उनमें जरूर इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एस एस सी एल डी C दो हज़ार तेरह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ध्यान रखना है आपको फिफ्टी टू का आंसर। चलिए फिफ्टी थ्री क्वेश्चन को देखते हैं। घास भूमि किस परिस्थिति तंत्र में शामिल किया जाता है? यानी घास की भूमि का जो क्षेत्र होता है उसको किस परितंत्र में हम डालते हैं? तो किसमें डालते हैं उसको? स्थलीय में डाल देते हैं ना, स्थलीय परितंत्र उसको हम कह सकते हैं। चलिए फिफ्टी फोर क्वेश्चन को देखिए भाई, निम्नलिखित में से किस सिम्बियोटिक सहयोग से लाइकेन की उत्पत्ति होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा इसको। फिफ्टी फोर का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ए, है ना, एल्गी एवं फंगस। चलिए फिफ्टी फाइव क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित पारिस्थितिक तंत्र में किस पारिस्थितिक तंत्र का एकल प्राथमिक उत्पादकता अधिक होती है ना? तो इसका सही आंसर आपको बताना है, तो बी आंसर इसका ठीक होगा, वर्षावन। चलिए फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे अवशिष्टों के अपघटन करने के कारण उसे प्राकृतिक संरक्षण, प्राकृतिक संरक्षक कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है? बी आंसर हो जाएगा सूक्ष्म समुदाय को। चलिए फिफ्टी सेवन क्वेश्चन को देखते हैं। प्रकाश पोषक तत्वों एवं स्थानों की प्राप्ति हेतु निम्नलिखित में से किसमें सर्वाधिक आपसी प्रतिस्पर्धा पाई जाती है? तो किसमें पाई जाती है दोस्तों? बी आंसर यहाँ से देखिए आप, सही होगा इसका। एक ही स्थान पर निके में रहने वाले वे समुदाय जो एक दूसरे से काफी नजदीक रहते हैं, तो बी आंसर राइट होगा यहाँ से। चलिए फिफ्टी एट क्वेश्चन को देखते हैं। पौधों को सर्वाधिक क्षति पहुंचती है, है ना, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छे से समझिए इस क्वेश्चन को। पौधों को सर्वाधिक क्षति कब पहुंचेगी? यानी आधी पत्तियों की क्षति से, यानी आप किसी पेड़ की आधी पत्तियां काट दो, सभी पत्तियां काट दो, आधी शाखाओं की क्षति से, तनों की क्षति से। तो देखिए पौधे अपना भोजन कहाँ से बनाते हैं? पत्तियों से बनाते हैं। जब आप किसी पेड़ की पत्तियां ही सब काट दोगे तो सबसे ज़्यादा क्षति उन्हें पत्तियों से ही पहुंचेगी। किससे पहुंचेगी? सभी पत्तियां अगर किसी पेड़ की काट दी जाएं, तो बी आंसर ठीक होगा यहाँ से।
59 क्वेश्चन को देखते हैं, समुद्री परितंत्र में किस वर्ग में जैव निम्नीकरण का कार्य सर्वाधिक होता है, है ना। तो किसका होता है? फाइटोप्लैंक्टन, इसका राइट आंसर होगा बी। चलिए 60 क्वेश्चन को देखते हैं, बड़ा क्वेश्चन है और इसके स्टेटमेंट हमें दे रखे हैं, सही आंसर हमें चूज करके बताना होगा 60 का। चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन को। किसी समुद्री परितंत्र की उत्पादकता में वृद्धि उसके जल के निचले स्तर से ऊपरी स्तर में आने के कारण होती है। जल स्तर के नीचे से ऊपर आने की क्रिया उत्पादकता को बढ़ाने में निम्न रूप में सहायक है। I S pre 2011 में पूछा हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। तो देखिए तीन स्टेटमेंट है, तीनों को आपको पढ़ना है और सही आंसर तक पहुंचना है, है ना। तो 60 का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। देखिए बी वाले को यानी सेकंड वाले को पढ़िए, पोषक तत्वों का समुद्री सतह पर जमाव, है ना। तो सिर्फ दो, हम ये कह सकते हैं कि सिर्फ दो वाला जो आंसर है हमारा वो बिल्कुल सही है यहाँ से। चलिए क्वेश्चन 61, हमारे पर्यावरण में अजैविक तत्व हैं, है ना। अजैविक तत्व हमें देख करके बताना है कि क्या हो जाएगा। तो अजैविक तत्व की बात करें 61 का सही आंसर तो डी वाला हो जाएगा वायु, ये अजैविक तत्व है एक। चलिए 62 क्वेश्चन को देखते हैं, अंतरिक्ष यान में बनाया गया पर, बनाया गया परितंत्र होता है। तो जो परितंत्र बनाया गया वो तो कृत्रिम परितंत्र कहलाएगा, इसमें तो कोई बात ही नहीं है, बी आंसर हो जाएगा। चलिए 63 क्वेश्चन को देखते हैं, फाइट्रॉन एक पद्धति है जिस जिसके अंतर्गत, है ना, तो फाइट्रॉन किसके अंतर्गत आती है इसको आपको देख करके बताना, अच्छा क्वेश्चन है ना। तो नियंत्रित जलवायविक दशाओं में पौधों का विकास, सी आंसर होगा। तो फाइट्रॉन अब ध्यान रखेंगे किससे संबंधित रहेगी, पौधों के विकास से, और वो भी जलवायवीय दशाओं में। क्वेश्चन 65 को देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी गैस उत्सर्जित होती है। तो इस क्वेश्चन को हमने अभी डिस्कस किया है, अगर आपको ध्यान हो तो, है ना, तो ऑक्सीजन होती है, ये आंसर ठीक होगा यहाँ से। चलिए 66 क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा परितंत्र प्राकृतिक है, है ना। तो आम का बाग, गेहूं का खेत, घास का मैदान, एक्वेरियम। देखिए ये तीनों जो हैं ये कृत्रिम है, है ना, लेकिन प्राकृतिक जो है दोस्तों वो घास का मैदान होता है। सी आंसर सही होगा यहाँ से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 67, दो जीव जिसके सबसे अच्छे मित्र हैं और साथ साथ रहते हैं, इनमें एक से आवास, जल तथा पोषक तत्व प्रदान करता है, जबकि दूसरा भोजन बनाता है, वह प्रदान करता है। जीवों के इस प्रकार के संबंध को क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा, है ना। तो इसको हम क्या कहते हैं? सहजीवन कहते हैं। क्या कहते हैं? सहजीवन। 68 क्वेश्चन को देखते हैं, वह स्थान जहाँ छोटे जंतु जैसे दीमक, मक्खी, केंचुए आदि उनके स्वभाव के अनुसार पाले जाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, है ना। तो टेरेरियम कहते हैं, वन कहते हैं, संग्रहालय कहते हैं, या फिर जल जीवशाला कहते हैं, जिसे हम एक्वेरियम भी कहते हैं। तो 68 का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों सी, है ना, टेरेरियम कहते हैं उसको, टेरेरियम। 69 क्वेश्चन को देखते हैं, परितंत्र की गतिक हृदय कहलाता है ना, परितंत्र का गतिक हृदय क्या कहलाता है, इसको आपको सही आंसर बताना, ऊर्जा प्रवाह एवं खनिज चक्र, डी आंसर ठीक होगा यहाँ से, इसका डी आंसर ठीक हो जाएगा।
चलिए सेवेंटी क्वेश्चन को देखते हैं। महाद्वीपों के अंतःस्थों का वार्षिक ताप परिसर तटीय क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक होता है, इसका क्या कारण होता है ना? तो इसका जो कारण होता है, देखिए आपको क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना है तभी आप इसका आंसर निकाल पाएंगे। भूमि और जल के बीच तापीय अंतर, ये आंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इस क्वेश्चन को हमने पहले वाले चैप्टर में भी कंप्लीट किया था, अगर आपको ध्यान हो तो ये आंसर ठीक होगा यहाँ से। चलिए क्वेश्चन सेवेंटी वन है, चरम समुदाय वाले प्रौढ़ पारिस्थितिक तंत्र में जातियों में विविधता अधिक होने के कारण प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र में स्थिरता होती है। तो किसके कारण होती है? देखिए आपको इसमें से पढ़ना और सही आंसर बताना है। तो ए आंसर को हम पढ़ते हैं, होम्योस्टेटिक क्रियाविधि में वृद्धि, ए आंसर बिल्कुल ठीक होगा यहाँ से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक तालाब परितंत्र में एक तालाब परितंत्र में बड़ी मछलियां, केंचुए, मेंढक होते हैं, है ना। तो क्या होते हैं दोस्तों? ये द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता होते हैं। चलिए अगला देखते हैं, जीवाणु एक्टो एक्टोनोमाइसीज व कवक को कहते हैं, है ना। तो क्या कहते हैं हम इनको? प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। डी आंसर ठीक हो जाएगा। सेवेंटी फोर, जीवों के विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम सही है? तो इनके सही आंसर हमें चूज करके बताना है। तो सी आंसर दोस्तों यहाँ से बिल्कुल ठीक हो जाएगा। सेवेंटी फाइव क्वेश्चन को देखते हैं, परितंत्र उत्पादकता के संदर्भ में समुद्री उत्प्रवाह क्षेत्र इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये निम्नलिखित माध्यम से समुद्री उत्पादकता बढ़ाते हैं। देखिए क्वेश्चन को आप बहुत ध्यान से समझिएगा। तो बी आंसर को देखते हैं दोस्तों यहाँ से, यानी सेकंड वाले को, पोषकों की सतह पर लाकर, यानी कि बी आंसर इसका बिल्कुल ठीक होगा। सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन को देखते हैं, अपघटक किस पोषण स्तर के जीव हैं, है ना। तो अपघटक जिन्हें हम डी कंपोजर भी कहते हैं, है ना। तो सेवेंटी सिक्स का सही आंसर हो जाएगा पोषण स्तर फोर के हैं ये। सेवेंटी सेवन क्वेश्चन को देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है, कथन दे रखा है और उसका कारण दे रखा है। तो पहले कथन देखते हैं, सूर्याभिताप जैवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण ऊर्जा स्रोत है। चलिए इसका कारण देखते हैं, सौर विकिरण हरे पौधों द्वारा भोजन तथा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है। तो कथन भी बिल्कुल ठीक है और कारण भी बिल्कुल ठीक है। तो ए आंसर को हम यहाँ से चूज कर लेते हैं। ए और आर दोनों सही हैं और आर एक ही सही व्याख्या कर रहा है। सेवेंटी एट क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए आप कुछ केंद्रों के नाम दे रखे हैं, कुछ संस्थानों के नाम दे रखे हैं, इनमें से कोई एक सुमेलित नहीं है, उसको आपको चूज करके बताना है। तो सी वाले को बता देते हैं हम, है ना, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कोलकाता में नहीं है, ये गलत हो जाएगा यहाँ से, तो ये इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय पर्यावरण इंजीनियरिंग शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये नागपुर में स्थित है, जिसे हम नीरी के नाम से भी जानते हैं। चलिए एट्टी क्वेश्चन को देखते हैं, परितंत्र में अजैविक व जैविक घटकों के मध्य की योजना कड़ी है, तो इसको हम क्या कहते हैं? जैव संरचना कहते हैं। क्या कहते हैं? जैव संरचना। चलिए इक्यासी क्वेश्चन को देखते हैं, जीवित प्राणियों में क्रमिक विकास की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा एक क्रमिक विकास का सही अनुक्रम है?
इस क्वेश्चन को हमने जस्ट अभी कंप्लीट किया है इससे पहले, तो इसका सही आंसर बता देते हैं, सार, कच्छप और ऊद बिलाऊ। बी आंसर ठीक हो जाएगा। चैप्टर दो कंप्लीट कर लिया दोस्तों हमने। चैप्टर थर्ड देखते हैं, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह। तो हमने बताया था सारे चैप्टर हम आपके कंप्लीट करेंगे, लगभग बारह से तेरह चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। वीडियो को आप अंत तक देखिएगा बिल्कुल, अगर एक पार्ट में नहीं देख पा रहे हैं तो वीडियो को कम से कम दो या फिर तीन पार्ट में भी देख सकते हैं। वीडियो को सेव करके रखिएगा। फॉरेस्ट गार्ड की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो से कम से कम आपको दो से तीन क्वेश्चन मिलने वाले हैं जीके वाले पोर्शन में। तो चलिए चैप्टर नंबर थ्री शुरू करते हैं। चैप्टर थ्री शुरू करते हैं दोस्तों। इसमें हम कवर करेंगे लगभग तीस क्वेश्चनों को, है ना। बहुत ध्यान से देखिएगा, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र के तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं। तो हमने क्वेश्चनों को हाईलाइट किया हुआ है जिससे कि आपको टिक लगाने की दिक्कत ना हो। जल्दी से कवर करते हैं, पाँच से सात मिनट में चैप्टर को कंप्लीट करते हैं। तो पारिस्थितिकी तंत्र के तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं, जैव भूरासायनिक चक्र कहते हैं। चलिए क्वेश्चन देखते हैं सेकंड को। यदि किसी महासागर के पादप प्लवक किसी कारण से पूर्णतः नष्ट हो जाएं तो इसका क्या प्रभाव होगा। देखिए क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़िएगा, इसका क्या अंतर पड़ेगा। तो अंतर पड़ेगा दोस्तों, पहला और दूसरा स्टेटमेंट आप पढ़िए, कार्बन सिंक के रूप में महासागर पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा और दूसरा महासागर की खाद्य श्रृंखला पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। सेकंड आंसर ठीक हो, यानी पहला और दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, तो केवल फर्स्ट और सेकंड, ये आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से। चलिए थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं। कुछ वर्ष पहले एक कुछ वर्ष पहले तक गिद्ध भारतीय गांवों में आमतौर पर दिखाई देते थे, किंतु आजकल कभी कभार ही नजर आते हैं। इसका क्या कारण है, है ना। तो देखिए इसका सबसे बड़ा जो कारण है वो क्या हुआ था। बी आंसर को देखिए, गो पशु मालिकों द्वारा रुग्ण पशुओं के उपचार हेतु प्रयुक्त एक औषधि है ना। तो दवाओं जो दी जा रही है, इस तरह की दवाएं दी जाती हैं पशुओं के लिए, जिससे कि उनके जो मरे मृत मांस को अगर वो खा लेते हैं तो उनको भी हार्मफुल होता है वो गिद्धों के लिए, इससे गिद्ध नष्ट होने लगे धीरे धीरे। ये इसका मुख्य कारण है। चलिए फोर्थ क्वेश्चन को देखते हैं, जैव विविधता को किस रूप में, क्वेश्चन फोर है, जैव विविधता को किस रूप में भी जाना जाता है। क्वेश्चन को इस तरह से बनाते हैं कि पूछो मत, है ना। तो देखिए जैव विविधता को किस रूप में भी जाना जाता है, तो परिस्थितिकी तंत्र के रूप में भी जानते हैं हम इसको। ये आंसर इसका ठीक हो जाएगा बी वाला। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन को देखते हैं, निम्न में से कौन सा कथन सही है। तो इसमें से जो कथन है दोस्तों ए वाला ठीक है, जैव मंडलीय परिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है। क्वेश्चन सिक्स देखते हैं, जीव मंडल के संगठन के विभिन्न स्तरों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही अनुक्रम है। तो ए आंसर बिल्कुल दोस्तों यहाँ से सही है, परिस्थितिकी तंत्र, जीव मंडल, समुदाय और जनसंख्या। सेवन क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक परिस्थितिकी तंत्र की जैव विविधता को बढ़ोतरी के लिए उत्तरदायी नहीं है, है ना। तो डी आंसर ठीक होगा, पोषण स्तरों की कम संख्या। चलिए क्वेश्चन एट देखते हैं, अन्य मृत जानवरों पर जीवन निर्वाह करने वाले प्राणी को कहा जाता है। तो इसको हम क्या कहते हैं, डिकम्पोजर कहते हैं, अपघटक जिसे हम कहते हैं हिंदी में। नाइन क्वेश्चन है, ध्रुवीय क्षेत्र ध्रुवीय क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सीमाकारी कारक की भूमिका निभाता है ना।
तो ए और बी है ना, सूर्य प्रकाश और तापमान। क्वेश्चन टेन है, घटती उत्पादनशीलता के क्रम में पारिस्थितिक तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? तो इस क्वेश्चन को पिछले चैप्टर में हमने कंप्लीट किया था, सी आंसर होगा यहाँ से ठीक। इलेवन क्वेश्चन को देखते हैं, किसी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा प्रवाह के बारे में निम्न में से कौन सी श्रृंखला सही है? तो सी आंसर बिल्कुल ठीक है, उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। क्वेश्चन ट्वेल्व को देखते हैं। क्वेश्चन ट्वेल्व है, प्रकाश रासायनिक धूम्र का बनना किसके बीच अभिक्रिया का परिणाम होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ए वाला है, यहाँ से हो जाएगा ए आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन थर्टीन है, निम्न में से कौन सा किसी पारिस्थितिक तंत्र में एक दिशीय प्रवाह दर्शाता है? तो कौन दर्शाता है दोस्तों? ऊर्जा। इसका सही आंसर हो जाएगा बी वाला। चलिए क्वेश्चन देखते हैं फोर्टीन, बढ़ते पोषण स्तरों के साथ जीवों द्वारा किस जैवीय प्रक्रम के माध्यम से ऊर्जा में प्रगामी क्षय हो जाता है? तो किसमें हो जाता है? श्वसन में हो जाता है, यानी कि बी आंसर ठीक होगा। चलिए फिफ्टीन क्वेश्चन को देखते हैं, सामान्य रूप से आहार श्रृंखला में कितनी कड़ियां होती हैं? तो कितनी कड़ियां होती हैं? चार कड़ियां होती हैं। सिक्सटीन क्वेश्चन को देखते हैं, किस प्रकार के पिरामिड द्वारा विभिन्न पारिस्थितिकी तंत्रों की उत्पादकता का बोध होता है? तो किससे होता है हमें ये? ऊर्जा पिरामिड से होता है। क्वेश्चन सेवनटीन को देखते हैं, यहाँ से कुछ कारण दे रखे हैं, उनके सही आंसर हमें एक से भी ज़्यादा विकल्प इसके सही हो सकते हैं। सेवनटीन क्वेश्चन का सही आंसर आपको बताना है। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रकाश संश्लेषण के संदर्भ में सत्य है? तो बताना है दोस्तों हमें। तो देखिए सी आंसर को देखिए, पहला और दूसरा दोनों ही सही हैं यहाँ से, है ना, आप देख लीजिए इनको। चलिए क्वेश्चन देखते हैं एट्टीन, पौधों की पत्तियों द्वारा जल के बाष्पित होने की प्रक्रिया कहलाती है। तो हम उसको क्या कहते हैं? बाष्पोत्सर्जन के नाम से जानते हैं। नाइनटीन क्वेश्चन को देखते हैं, यदि सूर्य से पौधों को उपलब्ध होने वाली ऊर्जा बीस हजार जूल हो तो खाद्य श्रृंखला पौधा, हिरण, शेर में शेर को उपलब्ध ऊर्जा होगी तो कितनी होगी? दो सौ जूल होगी। चलिए ट्वेंटी क्वेश्चन को देखते हैं, पौधा ट्वेंटी क्वेश्चन है, पौधे जो अपना खाद्य बना सकते हैं कहलाते हैं। तो देखिए जो पौधे अपना खाद्य यानी कि बना सकते हैं उनको हम क्या कहते हैं? ऑटोट्रॉफ कहते हैं, यानी कि आंसर ठीक होगा यहाँ से। क्वेश्चन ट्वेंटी वन है, हरे पौधे दिन के समय कार्बन डाइऑक्साइड की बजाय वायुमंडल में ऑक्सीजन छोड़ते प्रतीत होते क्योंकि, है ना, तो इसका कारण है दिन के समय प्रकाश संश्लेषण की दर श्वसन की दर से अधिक होती है। सी आंसर ठीक हो जाएगा। ट्वेंटी टू क्वेश्चन को देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण संपादित होता है तो किसमें होता है? सभी हरे पौधों के द्वारा। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन को देखते हैं, पारिस्थितिक तंत्र में संबंधित निम्नलिखित में कथनों पर विचार कीजिए। चार कथन दे रखे हैं, इनमें से विचार करना है, तो सही आंसर हमें बताना है इसका। देखिए ए पहला और दूसरा बिल्कुल ठीक हो जाएगा यहाँ से, इसको आप देखिएगा ध्यान से। चलिए ट्वेंटी फोर क्वेश्चन को देखते हैं, पौधे किस प्रकार की किस प्रकार का जल अवशोषित करते हैं ना, तो कोशिका जल अवशोषित करते हैं पौधे। क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है, है ना, यूपीएस यूपीपीएससी पचानवे, आरएएस छियानवे और एमपीपीसीएस उन्नीस सौ अट्ठानवे में क्वेश्चन पूछा गया। तो ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप जरूर नोट डाउन कीजिए। आप कॉपी और पेन लेकर के बैठिए, इसके नोट्स बनाइए, जो क्वेश्चन आपको अच्छा लगे, इंपॉर्टेंट लगे, उन क्वेश्चनों को जरूर अपनी नोटबुक में नोट कीजिएगा। क्वेश्चन 25 है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अनवीकरणीय संसाधन है? तो कौन है दोस्तों? कोयला है इसमें से सही आंसर इसका। 26 क्वेश्चन को देखते हैं, खाद्य जाल में ऊर्जा का प्रवाह होता है, तो ये एक दिशीय होता है, यानी एक ही दिशा में होता है। चलिए 27 क्वेश्चन को देखते हैं, एक खाद्य स्तर के एक खाद्य स्तर के दूसरे खाद्य स्तर में जाने पर ऊर्जा का ह्रास होता है, तो कितना हो जाता है? 90% हो जाता है। तभी आपने देखा था कि बीस हज़ार जूल से 200 जूल उसको ऊर्जा मिल रही थी। चलिए देखते हैं 28 क्वेश्चन को, सर्वप्रथम परिस्थिति स्तूप की परिकल्पना प्रस्तुत की, तो किसने की थी दोस्तों? ये चार्ल्स एल्टन ने की थी। चलिए 29 क्वेश्चन को देखते हैं, प्रकृति में ऊर्जा का मुख्य स्रोत है, है ना, तो ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य है। क्वेश्चन थर्टी है, विश्व का 90% जैव भार स्थित है, ना, तो किस पर? उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में, है ना, तो इसका आंसर हो जाएगा ए आंसर, इसका राइट आंसर होगा। तो हमने चैप्टर थर्ड भी कंप्लीट कर लिया। चलिए दोस्तों देखते हैं चैप्टर फोर को। बाकी इसमें 3 से 4 क्वेश्चन और बचे हुए दोस्तों, वो रिपीटेड क्वेश्चन है जो हमने पिछले चैप्टर में कंप्लीट किए थे। जैसे कि आप देख रहे होंगे 31 क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पारिस्थितिक तंत्र पृथ्वी के सर्वाधिक क्षेत्र में फैला हुआ है? तो समुद्र है, इसका सही आंसर आपको पता है। तो इन क्वेश्चनों को कवर करने की हमको जरूरत नहीं है, क्योंकि हम इन क्वेश्चनों को दो दो तीन तीन बार कवर कर चुके हैं। चलिए चैप्टर देखते हैं अगला फोर, पर्यावरण एवं जीवमंडल को। चैप्टर फोर है दोस्तों हमारा पर्यावरण एवं जीवमंडल। इसमें से हम कवर करेंगे 60 क्वेश्चनों को, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे सब। चलिए क्वेश्चन फर्स्ट है, क्वेश्चन ऑलरेडी हाईलाइट है, हम फटाफट से पढ़ते चलेंगे, जल्दी से इसको कंप्लीट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी के वायुमंडल में आयन मंडल कहलाने वाली परत रेडियो संचार को सुसाध्य बनाती है क्यों, है ना? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, देखिए पहला, ओजोन की कोई भी कारण इसमें सही नहीं है। आप देखिए इन दोनों स्टेटमेंट को, इनमें से आपको दोनों में से कोई भी कारण स्पष्ट नहीं लगेगा, इसीलिए इसका आंसर इनमें से कोई नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं सेकंड, भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक हैं, तो कौन से? तो भूमि यानी कि जो जमीन के अंदर से जल आता है उसको कौन प्रदूषित कर देता है? तो आर्सेनिक उसका एक मुख्य कारण होता है। थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं, लाइकेन सबसे अच्छे सूचक होते हैं, तो जल प्रदूषण के होते हैं। फोर्थ क्वेश्चन, यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां पेड़ पौधे समाप्त हो जाएं तो किस गैस की कमी हो जाएगी? तो सीधी बात है ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। क्वेश्चन फाइव देखते हैं, जल शुद्धिकरण प्रणालियों में पराबैंगनी, है ना, जिन्हें हम यूवी रेज के नाम से जानते हैं, विकिरण की भूमिका, विकिरण की क्या भूमिका है ना? तो केवल पहला स्टेटमेंट बिल्कुल यहाँ से सही है, पहला जो कारण हमें दे रखा है बिल्कुल ठीक है यहाँ से। चलिए क्वेश्चन सिक्स देखते हैं, क्वेश्चन काफी बड़ा है, आंसर बहुत छोटा है, ध्यान से पढ़ना है क्वेश्चन को। चलिए क्वेश्चन को देखते हैं, अंतरिक्ष में कई सौ किलोमीटर की गति से यात्रा कर रहे विद्युत आवेगी कण यदि पृथ्वी के धरातल पर पहुंच जाएं तो जीव जंतुओं को गंभीर नुकसान पहुंचा सकते हैं। ये कण किस कारण से पृथ्वी के धरातल पर नहीं पहुंच पाते हैं? तो नहीं पहुंच पाते हैं दोस्तों पृथ्वी की चुंबकीय शक्ति के कारण, क्योंकि इनकी जो दिशा है वो ध्रुवों की तरफ को मोड़ दी जाती है। तो ए आंसर ठीक होगा यहाँ से। चलिए अगला क्वेश्चन सेवन है, सामान्यतः पृथ्वी की सतह से ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में घटोतरी होती है क्यों? तो पहला और दूसरा इसका, पहला और थर्ड जो कारण है वो इसके लिए जिम्मेवार होगा। वायुमंडल पृथ्वी के सतह से केवल ऊपर की ओर गर्म हो सकता है, थर्ड कारण दे रखा है ऊपरी वायुमंडल में हवा कम घनी होती है। तो पहला और तीसरा जो कारण है वो बिल्कुल सही कारण है इसका। क्वेश्चन एट देखते हैं, किसी जगह के फ्लोरा एवं अच्छा क्वेश्चन कह रहा है कि किसी जगह के फ्लोरा तथा फना सूचित करता है, तो क्या करता है सूचित? पेड़ पौधों एवं जंतुओं को। नाइन क्वेश्चन देखते हैं, सौर ऊर्जा का अधिकतम स्थिरीकरण किसके द्वारा किया जाता है? तो ये किया जाता है हरे पादपों के द्वारा। सी आंसर ठीक होगा यहाँ से। क्वेश्चन टेन है, पायरोहीलियोमीटर का प्रयोग निम्न में से किसे नापने के लिए किया जाता है? तो सोलर रेड, सोलर रेडिएशन को नापने के लिए किया जाता है ना। इलेवन क्वेश्चन को देखते हैं, निम्न में से कौन जल लवणता प्रवणता को दर्शाता है? तो कौन दर्शाता है दोस्तों? हेलो क्लाइन दर्शाता है। ट्वेल्व क्वेश्चन को देखते हैं, निम्न में से कौन जलवायु परिवर्तन के खगोलीय सिद्धांतों से संबंधित नहीं है? तो डी आंसर यहाँ से बिल्कुल ठीक होगा, सौर किरणित ऊर्जा है ना, जिसे हम सौर विकिरण कहते हैं। थर्टीन क्वेश्चन को देखते हैं, अधिकतर पेड़ पौधे पाए जाते हैं, तो स्थल मंडल में ही पाए जाते हैं। फोर्टीन क्वेश्चन को देखते हैं, एक भौगोलिकीय क्षेत्र में सभी पारिस्थितिकी तंत्रों को एक साथ लेकर एक अधिक बड़ी यूनिट बनाते हैं, इसको हम क्या कहते हैं? तो जैव मंडल कहते हैं। ये क्वेश्चन हमसे पिछली बार भी पूछा गया था, यानी पिछले चैप्टर में भी हमने इसको कंप्लीट किया है। फिफ्टीन क्वेश्चन को देखते हैं, प्रतिशत में मापी जाने वाली वायु की आर्द्रता को क्या कहते हैं? तो आपेक्षिक आर्द्रता कहते हैं उसको हम। सिक्सटीन क्वेश्चन है, एल्बिडो प्रभाव अपेक्षाकृत उच्च कब होगा? प्रातःकाल और देर संध्या काल में हो जाता है। सेवनटीन क्वेश्चन, वह मिट्टी जो वर्षा के कारण गहन निक्षालन और प्रवत है, है ना, क्या कहलाती है? तो क्या कहलाती है? लेटराइट कहलाती है। एटीन क्वेश्चन, वायुमंडल में प्रदूषकों की सांद्रता को प्राय व्यक्त किया जाता है, तो किसमें किया जाता है? अंश प्रति मिलियन में। नाइनटीन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का प्रवाल द्वीप समूह है ना, तो लक्षद्वीप है, और आपने सुना होगा ग्रेट बैरियर रीफ का नाम भी यहाँ पे सुना होगा आपने, भारत के बाहर है जो कि ऑस्ट्रेलिया में। ट्वेंटी क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्ग अभी निर्धारित जातियों की संख्या के आधार पर सर्वाधिक बहुल है? तो क्या है दोस्तों? जीवाणु, इसका सही आंसर। ट्वेंटी वन क्वेश्चन को देखते हैं, शीत ऋतु के दिनों में हम मौसम हम मौसम किस प्रकार का होने पर ज़्यादा ठंड महसूस करते हैं? तो ज़्यादा साफ मौसम होता है उस टाइम हम ठंड ज़्यादा महसूस करते हैं। ट्वेंटी टू क्वेश्चन को देखते हैं, हवा में उपस्थित ऑक्सीजन का परसेंटेज आपको पता है ट्वेंटी वन प्रतिशत होता है। थर्टीन क्वेश्चन है, ट्वेंटी थ्री, भारत में विशालतम लैंगून निम्न में से कौन सा है? तो चिल्का झील है दोस्तों, लैंगून एक झील है, चिल्का झील। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन को देखते हैं, विश्व का वह भाग जो मानव अधिवास के लिए बिल्कुल अनुपयुक्त नहीं है, है ना, तो क्या कहलाता कहते हैं उसको हम? एक्यूमेन कहते हैं। बी आंसर ठीक होगा यहाँ से। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन को देखते हैं, प्रकाश पोषक तत्वों एवं स्थानों की प्राप्ति हेतु निम्नलिखित में से किसमें सर्वाधिक आपसी प्रतिस्पर्धा पाई जाती है? तो पाई जाती है दोस्तों, बी आंसर ठीक हो, क्षेत्रों में रहने वाले समुदाय जो एक दूसरे से काफी नजदीक रहते हैं। चलिए ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन को देखते हैं, समुद्री परितंत्र में किस वर्ग में जैव निम्नीकरण की कार्य सर्वाधिक होता है? तो किसमें होता है? फाइटोप्लैंक्टन में होता है। बी आंसर ठीक होगा।
ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन को देखते हैं। किसी समुद्री परितंत्र की उत्पादकता में वृद्धि उसके जल के निचले स्तर से ऊपरी स्तर में आने के कारण, इस क्वेश्चन को हमने पीछे भी दोस्तों डिस्कस किया है, इस क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़िएगा। इसका कारण जो है सिर्फ सेकंड कारण होता है। चलिए ट्वेंटी एट क्वेश्चन को देखते हैं। लवण जो जल को अवशोषण करता है कहलाता है, तो क्या कहता है? हाइग्रोस्कोपिक लवण कहते हैं हम उसको। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन देखते हैं। पर्यावरण प्रतिफल है, तो पर्यावरण प्रतिफल है दोस्तों इन तीनों का, भौतिक, जैविक और अजैविक तत्वों का। थर्टी क्वेश्चन को देखते हैं। महाद्वीपों में अंतःस्तरों का वार्षिक ताप परिसर तटीय क्षेत्रों की तटीय क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक होता है, इसका क्या कारण है? तो इसका जो कारण है सिर्फ पहला वाला कारण है, भूमि और जल के बीच तापीय अंतर। I S दो हज़ार तेरह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। थर्टी वन क्वेश्चन को देखते हैं। पौधों का विशिष्ट रूप में विकास को प्रभावित करने वाला स्थितियों को, स्थितियों का नाम बताइए, है ना। तो ए आंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा, यहाँ से आप इसको देख लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टी टू। तड़ित झंझा के दौरान आकाश में तड़ित किसके या फिर किन के द्वारा उत्पन्न होती है? तो किसके द्वारा उत्पन्न होती है दोस्तों? डी आंसर उपयुक्त में से कोई भी तड़ित उत्पादित नहीं करता, डी आंसर ठीक होगा। चलिए थर्टी थ्री क्वेश्चन को देखते हैं। आर्द्रता को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो हाइग्रोमीटर का किया जाता है। प्रवाल भित्तियां समुद्री प्रतिरूप हैं, है ना, उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की। चलिए थर्टी फाइव क्वेश्चन देखते हैं। सूर्य के हानिकारक किरणों से पृथ्वी को कौन सा, तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, इसको तो पढ़ने की जरूरत भी नहीं है ना। यूवी रे से हमें कौन बचाता है? ओजोन परत बचाती है। थर्टी सिक्स, जलवायु चरम है, है ना, वर्षा कम है और लोग चलवासी पशुचारक हुआ करते थे। उपयुक्त कथन निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसका सबसे अच्छा वर्णन है ना? तो साइबेरियाई टुंड्रा का ही सबसे अच्छा वर्णन कर रहा है। थर्टी सेवन क्वेश्चन को देखते हैं। फसली पौधों पर खरपतवार के प्रभाव के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए, यानी कि अध्ययन कीजिए। तो दूसरा, तीसरा और चौथा पढ़िए दोस्तों यहाँ से, है ना। ये कटाई में बाधा उत्पन्न करते हैं, ये पादप की वृद्धि में प्रभावित करते हैं, ये फसली पादपों से जल पोषक स्थान एक स्थान तथा प्रकाश के लिए स्पर्धा करते हैं ना। तो दूसरा, तीसरा और चौथा कारण इसके लिए जिम्मेदार है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टी एट। वायुमंडल में किस वायुमंडल में निम्नलिखित में से किसके उत्सर्जन से अम्लीय वर्षा होती है? तो नाइट्रोजन तथा सल्फर डाई ऑक्साइड के कारण हो जाती है ये। थर्टी नाइन क्वेश्चन है, निम्न में से कौन प्रवाल निरंजक में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है? तो कौन है दोस्तों? इसका वैश्विक ऊष्मन है। चलिए अगला देखते हैं फोर्टी, फोर्टी क्वेश्चन को। निम्न में से किसकी वृद्धि के लिए लवण कच्छ है ना आदर्श स्थल है? तो किसके लिए? लवण मृदुभिद है ना, यानी कि जो ए आंसर है बिल्कुल ठीक है, यहाँ से पहला कारण सही है।
फोर्टी वन क्वेश्चन को देखते हैं, मरुस्थल में उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? तो मरुस्थल में उगने वाले पौधे जेरोफाइट्स कहलाते हैं, है ना। फोर्टी टू क्वेश्चन को देखते हैं, वायुमंडल का वह क्षेत्र जिसमें बादलों का बनना, बिजली कड़कना, तूफानों व आंधियों का होना पाया जाता है, तो क्षोभमंडल की घटनाएं हैं सारी। फोर्टी थ्री क्वेश्चन को देखते हैं, लवणीय मृदा में उगने वाले पादपों को क्या कहते हैं? तो हेलोफाइट कहते हैं इनको। फोर्टी फोर क्वेश्चन देखते हैं, उपजाऊ लोम मृदा में बालू एवं मृत्तिका का आदर्श अनुपात क्या होता है? तो फिफ्टी फिफ्टी होता है दोस्तों, बी सी आंसर ठीक हो जाएगा। फोर्टी फाइव क्वेश्चन को देखते हैं, नाइट्रोजन यौगिकरण करने वाला जीवाणु है ना, तो एजोबैक्टर होता है ये। चलिए फोर्टी सिक्स क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित जलवायवीय कारकों में से कौन पार्थिव परिस्थितिकी तंत्र में सबसे कम प्रभाव डालता है? तो पवन डालती है दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा। फोर्टी सेवन क्वेश्चन को देखते हैं, भूतल पर दीर्घकालीन निर्वाहित जीवन किसकी विशेषता है ना, तो पारिस्थितिक तंत्र की विशेषता है। फोर्टी एट क्वेश्चन को पढ़िएगा, भारत में समुद्री जल में हानिकारक शैवाल प्रस्फुटन में हो रही वृद्धि पर चिंता व्यक्त की गई है, इस समृद्धि का है ना क्या कारण, इस समृद्धि का क्या कारक तत्व हो सकता है, है ना, तो पहला, दूसरा और तीसरा तीनों ही कारण इसके लिए जिम्मेवार हैं दोस्तों। चलिए फोर्टी नाइन क्वेश्चन को देखते हैं, विश्व पर्यावरण सुविधा का प्रारंभ आरंभ हुआ था, तो कब हुआ था? उन्नीस सौ पिचासी में हुआ था। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो पाँच जून को मनाया जाता है। काफ़ी बार क्वेश्चन ये पूछा गया है और हमेशा से ये क्वेश्चन किसी ना किसी परीक्षा में आप देखते ही रहते हैं, तो बहुत कॉमन क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है फिफ्टी वन, पर्यावरण से अभिप्राय है। तो देखिए पर्यावरण से अभिप्राय है, आप इन तीनों कथनों को पढ़िए, पर्यावरण के लिए सभी जिम्मेदार होते हैं, तो इसका डी आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। फिफ्टी टू क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित वृक्षों में से कौन सा वृक्ष पर्यावरणीय संकट माना जाता है? तो यूकेलिप्टस माना जाता है, इसे आतंकवादी भी कहते हैं पर्यावरण का। चलिए अगला देखते हैं फिफ्टी थ्री, न्यून पोषक सांद्रता वाले जलाशय हैं, है ना, तो नितल क्षेत्र में है ना, जो निचले स्तर पे होते हैं, डी आंसर उसका ठीक हो जाएगा। ईबीएस संक्षेपण, इसका क्या अर्थ होता है? एनवायरमेंटल स्टडी, ईबीएस का जो फुल फॉर्म पूछने का मतलब है इसका, ईबीएस का, ठीक है ना, तो हो जाएगा एनवायरमेंटल स्टडी। 55 क्वेश्चन को देखते हैं, निम्न में से कौन सा शीतोष्ण घास के दौरान यूरेशिया में पाए जाते हैं? तो कौन पाए जाते हैं? स्टेपीज पाए जाते हैं। चलिए अगला देखते हैं 56, वायुदाब सबसे कम होता है, तो ग्रीष्म ऋतु में होता है। 57 क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से किसमें प्रवाल भित्तियां हैं, है ना, तो पहला और तीसरा, पहला और तीसरा, मन्नार की खाड़ी और अंडमान और निकोबार द्वीप में। चलिए 58 क्वेश्चन को देखते हैं, भारत में मृदा अपक्षय समस्या निम्नलिखित में से किसके या फिर किन के, किन से संबंधित है ना, तो किससे संबंधित है? वनोन्मूलन से संबंधित है, यानी कि पेड़ों का ज़्यादा काटा जाएगा तो मृदा अपक्षय आपको देखने को ज़्यादा मिलेगा।
59 क्वेश्चन है, पवनों का मौसमी उत्क्रमण किसका स्थायी प्रारूपी अभिलक्षण है? तो किसका है दोस्तों? मानसून जलवायु का। चलिए 60 क्वेश्चन को देखते हैं, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज का, मतलब इस चैप्टर का लास्ट है। लाइकेन जो एक नग्न चट्टान पर भी पारिस्थितिक अनुक्रम को प्रारंभ करने में सक्षम व वास्तव में किनके सहजीवी या फिर सहचर्य हैं, है ना? तो शैवाल और कवक इसका सही आंसर होगा। I S 2014 में ये पूछा गया है क्वेश्चन दोस्तों। चलिए चैप्टर देखते हैं फाइव को, यहाँ से हमने कवर किए सिक्सटी क्वेश्चन को। वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा, बार बार कह रहे हैं लगभग 500 क्वेश्चन आपको इसमें देखने को मिलेंगे। लगभग 500 भी नहीं हो पाए तो लगभग 400 क्वेश्चन आपको इसमें देखने को जरूर मिलेंगे। यहाँ से तीन से चार क्वेश्चन जरूर बनेंगे आपके फॉरेस्ट गार्ड में। राजस्थान हो, उत्तर प्रदेश हो, कोई सा भी फॉरेस्ट गार्ड हो, चाहे दिल्ली हो, छत्तीसगढ़ हो, झारखंड हो, किसी भी फॉरेस्ट गार्ड की या फिर किसी भी वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैप्टर को आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है इस वीडियो को। पारिस्थितिक पर्यावरण बिल्कुल सटीक और सही क्वेश्चन दोस्तों इसमें हम लेकर के आए। चलिए चैप्टर कवर करते हैं फाइव को। अगला चैप्टर है फाइव, पदार्थों का चक्रीकरण। तो इसमें से हमें ज़्यादा क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेंगे, सात से आठ क्वेश्चन होंगे और सभी क्वेश्चन आप देखेंगे अच्छे ही लेवल के हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, वायुमंडलीय नाइट्रोजन के भीतर नाइट्रेटों का सूक्ष्म जीवीय विघटन ये कहलाता है ना, तो हम उसको क्या कहते हैं, विनाइट्रीकरण कहते हैं, यानी कि बी आंसर ठीक होगा यहाँ से। क्वेश्चन सेकंड है, क्वेश्चन सेकंड देखते हैं, पौधे मिट्टियों में भंडारित रासायनिक पोषक तत्वों को अपनी जड़ों द्वारा किस क्रिया के द्वारा घोल रूप में ग्रहण करते हैं? तो ये करते हैं दोस्तों जड़ परासरण के द्वारा। तो सेकंड आंसर यहाँ से सही हो जाएगा। चलिए थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं, किस प्रकार के पौधों की जड़ों में उपस्थित गांठों में पाए जाने वाले जीवाणु नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करते हैं ना, तो ये करते हैं दलहन के पौधे जो होते हैं। चलिए फोर्थ क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से किस अवस्था में अवशोषित नाइट्रोजन का परिवर्तन अमोनिया एवं अमोनियम यौगिकों में होता है? तो हम उसको क्या कहते हैं, अमोनीकरण कहते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित पर विचार करना है, प्रकाश संश्लेषण दिया है, श्वसन दिया है, जैव पदार्थों का अपक्षय दिया है और ज्वालामुखी क्रियाएं दी हैं। तो इनको करते हैं, पूछा है क्या देखते हैं, उपयुक्त में से कौन सी क्रियाएं पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ती हैं, है ना। तो दो, तीन और चार जो दे रखा है दोस्तों यहाँ से बिल्कुल ठीक हो जाएगा, है ना, दो, तीन और चार नंबर वाला जो दे रखा है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं सिक्स, जब पौधों तथा जंतुओं की मृत्यु हो जाती है तब वह अपघटन, अपघटक इनका विघटन करके किस तत्व को वातावरण में विमुक्त कर देते हैं ना, तो किसको कर देते हैं, कैल्शियम को। बी आंसर ठीक होगा। चलिए सेवन क्वेश्चन को देखते हैं, जीवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में संचरण में, में भाग लेने वाले जैविक एवं अजैविक तत्वों की कौन सी प्रवस्थाएं पाई जाती हैं? तो कौन सी पाई जाती हैं, तीनों ही प्रवस्थाएं पाई जाती हैं। देखें तो हम, है ना, वायुमंडलीय प्रवस्था, अवसादीय और जैविक। तो यहाँ से सही आंसर हो जाएगा डी वाला। चलिए लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो कि हमारा एट्थ है, जीवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में विभिन्न संगठनों में विभिन्न तत्वों के संचरण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रमुख चालक बल का कार्य करता है? तो कौन करता है, ऊर्जा प्रवाह करता है।
तो पांच चैप्टर दोस्तों हमारे यहाँ से कंप्लीट हो चुके हैं। इस वाले चैप्टर में थोड़े क्वेश्चन कम थे। चलिए क्वेश्चन नंबर चैप्टर देखते हैं, सिक्स क्वेश्चन नंबर नहीं है, सिक्स चैप्टर को देखेंगे अब। चैप्टर सिक्स है हमारा पारिस्थितिकी में वनों का महत्व। तो यहाँ से समझेंगे दोस्तों हम थर्टी फाइव क्वेश्चनों को, जो कि परीक्षा की दृष्टि से बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, यदि उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन काट दिया जाए तो यह उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन की तुलना में शीघ्र पुनर्योजित नहीं हो पाता, ऐसा किस लिए होता है, है ना। तो ये किस लिए होता है, देखिए ए वाले विकल्प को पढ़िए आप, इसमें लिखा है वर्षा वन की मृदा में पोषकों का अभाव, ये इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, फटाफट से इन क्वेश्चनों को कंप्लीट करते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी निकाय के रूप में आर्द्र भूमि, है ना, जिसे हम बरसाती जमीन कहते हैं, निम्नलिखित में से किस हेतु उपयोगी है। तो देखिए ये सभी कारण हैं इसके, ए बी सी तीनों ही कारण हो जाएंगे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी वाला। चलिए थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं, भारत की आर्द्र भूमियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, है ना। तो पहला और दूसरा कथन देखिए दोस्तों, है ना, कौन सा कथन सही है ये पूछना चाह रहे हैं हमसे, तो दोनों ही कथन सही हैं अपनी दृष्टि से देखें तो, पहला और दूसरा। चलिए क्वेश्चन फोर देखते हैं, पर्यावरण का संतुलन बनाए रखने के लिए, है ना, तो ये पूछना चाह रहा है कि पर्यावरण का संतुलन बना रहे कितने क्षेत्र में वन होने आवश्यक होते हैं, टोटल जो भूमि हमारे पास है उसके, तो तैंतीस परसेंट होते हैं दोस्तों, है ना, वन बाई थर्ड, यानी कि ये आंसर दे रखा है सी, बिल्कुल ठीक है ये। चलिए क्वेश्चन फाइव देखते हैं, दो हज़ार चार की सुनामी ने लोगों को ये महसूस करा दिया कि गरान, है ना, जिसे मैग्रोन कहते हैं, तटीय आपदाओं के विरुद्ध विश्वसनीय सुरक्षा बाड़े का कार्य कर सकते हैं। गरान सुरक्षा बाड़े के रूप में किस प्रकार कार्य करते हैं, है ना, तो ये मैंग्रोव जो काम करते हैं दोस्तों किस प्रकार से काम करते हैं पूछना चाह रहा है। तो गरान अनूप होने से समुद्र और मानव बस्तियों के बीच एक ऐसा बड़ा क्षेत्र खड़ा हो जाता है जहां लोग ना तो रहते हैं और ना जाते हैं, तो ये इसका बिल्कुल अच्छा कारण है। चलिए सिक्स क्वेश्चन को देखते हैं, किस राज्य में वनों का सर्वोच्च प्रतिशत है? तो मिजोरम में है, सबसे ज़्यादा प्रतिशत जो है वनों का मिजोरम में। इसके ऊपर भी एक वीडियो लेकर के आएंगे वनों के ऊपर, फॉरेस्ट गार्ड को तो बिल्कुल टारगेट करके तैयारी कर ही रहे हैं, तो इसके ऊपर भी लेकर आएंगे कि सबसे ज़्यादा वन किस राज्य में, प्रतिशत के मामले में कौन ज़्यादा है ना, तो इन सब के ऊपर भी एक वीडियो मिलेगा आप लोगों को। चलिए क्वेश्चन सेवन देखते हैं, निम्न में से किसकी औसत शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता सबसे कम है, है ना, तो किसकी है? जो सी आंसर है दोस्तों ये बिल्कुल सही आंसर है, शीतोष्ण कटिबंधीय घास प्रदेश का। एट क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से किस कार्य से परिस्थितिकी संतुलन बिगड़ता है? तो लकड़ी जब काटते हैं तो ये बिगड़ जाता है इसे, बिल्कुल सही आंसर है। नाइन क्वेश्चन को देखते हैं, भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किस एक में मैंग्रोव वन, सदापर्णी वन और पर्णपाती वनों का संयोजन है, है ना, तो अंडमान और निकोबार में ये आपको तीनों देखने को मिल जाते हैं।
क्वेश्चन टेन देखिए दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है। सी ओ टू उत्सर्जन एवं भूमंडलीय तापन के संदर्भ में U N F C C के अंतर्गत उस बाजार संचालित युक्ति का क्या नाम है जो विकासशील देशों को विकसित देशों से निधियों प्रोत्साहन उपलब्ध कराती है ताकि वे अच्छे प्रौद्योगिकियों अपनाकर ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन कम कर सके, है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी वाला, स्वच्छ विकास युक्त। इलेवन क्वेश्चन को देखते हैं, कार्बन डेटिंग की संकल्पना निम्नलिखित में से किसके उद्भूत हुई, है ना, किससे उद्भूत हुई? तो ये हुई थी दोस्तों क्वाटो प्रोटोकॉल से। अगला क्वेश्चन देखेंगे ट्वेल्व, पर्यावरण की दृष्टिकोण से किसी भी देश के कुल भू, इस क्वेश्चन को तो अभी डिस्कस किए हैं ना, तो तैंतीस परसेंट इसका सही आंसर होना चाहिए। चलिए क्वेश्चन देखते हैं थर्टीन, पेड़ पौधे प्रदूषण को घटाते हैं क्योंकि वे अवशोषण करते हैं किसका? कार्बन डाइऑक्साइड का। चलिए फोर्टीन क्वेश्चन को देखते हैं, ज्वारीय वन को अन्यथा क्या कहते हैं, है ना, तो इनको हम क्या कहते हैं? मानसून वन के नाम से भी जानते हैं। चलिए फिफ्टीन क्वेश्चन को देखते हैं, अच्छा क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चन आप देखिए रहे हैं, पूछे हुए क्वेश्चन है ना, एल डी सी, एस एस सी और भी विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए, स्टेट पी सी एस और I S P C, I S वगैरह में जो क्वेश्चन पूछे गए वो तक हम कवर कर रहे हैं इस वीडियो में। तो कह रहा है कि फिफ्टीन क्वेश्चन में कह रहा है किसी क्षेत्र में पेड़ों के उगने के लिए अपेक्षित न्यूनतम तापमान कितना होना चाहिए, है ना, तो चार डिग्री सेंटीग्रेड बिल्कुल अपेक्षित तापमान है ये पेड़ों को उगाने के लिए। अगला क्वेश्चन है सिक्सटीन, भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है ना, तो ये देहरादून में स्थित है, सही आंसर है इसका। सेवनटीन क्वेश्चन देखते हैं, वन रोपण प्रक्रिया है, है ना, तो वन रोपण प्रक्रिया क्या है, है ना, वन रोपण प्रक्रिया और पेड़ लगाने की, है ना, तो ये सही आंसर हो जाएगा इसका बी वाला। चलिए एट्टीन क्वेश्चन को देखते हैं, वन कटाई से मृदा का तेजी से संक्षारण होता है, उप भूपृष्ठीय जल के प्रभाव पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, ये दोनों कारक सबसे बुरी तरह किसे प्रभावित करते हैं ना, तो पारिस्थितिकी सिस्टम को ये प्रभावित करते हैं सबसे बुरी तरह से। चलिए नाइनटीन क्वेश्चन को देखते हैं, भारत में अधिकतम वनाच्छादन क्षेत्र कौन सा है ना, तो सबसे ज़्यादा जो भारत में वन है वो आरक्षित वन है, है ना, आरक्षित वन जिन्हें हम काट वाट नहीं सकते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन को देखते हैं, झूम कृषि कहाँ पर की जाती है, तो उत्तरी पूर्वी भारत में की जाती है ना। उत्तरी पूर्वी भारत का मतलब है जो आप देखते होंगे मेघालय, मिजोरम, नागालैंड का जो एरिया है उधर झूम की खेती की जाती है, और इधर उत्तराखंड वगैरह के जो एरिया हैं वहाँ पे झूम की खेती की जाती है। झूम की खेती दोस्तों पहाड़ों के जो क्षेत्र होते हैं उन पे ही की जा सकती है। झूम की खेती का मतलब ये होता है एक बार जहाँ फसल उगा दी जाती है फिर वहाँ कई साल तक दोबारा से फसल नहीं उगाई जाती है, जिससे कि भूमि बहुत ज़्यादा बेकार हो रही है, इससे नुकसान भी हो रहा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए वाला।
ट्वेंटी वन क्वेश्चन को देखते हैं, भारत में वन अनुसंधान, इस क्वेश्चन को कवर किया था अभी, देहरादून है इसका सही आंसर। निम्न में से किसको हरा सोना कहते हैं? तो वनों को कहा जाता है। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन देखते हैं, पुनर्युग्म, ये कह रहा है पुनर्युग्मज डीएनए प्रौद्योगिकी अनुवांशिकी इंजीनियरिंग जिसे हम कहते हैं, जीनों का स्थानांतरीकरण होने देता है, है ना, स्थानांतरित होने देता है। तो किसमें होने देता है? पहला और तीसरा इसका सही आंसर है। पौधों के विभिन्न जातियों में और सूक्ष्म जीवों से उच्चतर जीवों में, तो पहला और तीसरा इसका सही आंसर है। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन को देखते हैं, भारत में अधिकांश वन संपदा का मालिक कौन है? तो राज्यों के पास सबसे ज़्यादा वन है, किसी भी राज्य के पास, तो राज वनों पे जो अधिकार होता है वो राज्यों का ही होता है। चलिए ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन को देखिए आप, इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों डी वाला, यानी पहला दूसरा तीसरा है इसके सही आंसर होंगे। आप इस क्वेश्चन को रीड कर सकते हैं अच्छे से। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन देखते हैं, नीलगिरी पहाड़ियों में पेड़ की सामान्य जाति है ना, तो नीलगिरी पहाड़ियों में सबसे ज़्यादा पेड़ पाए जाते हैं सागौन के पेड़ पाए जाते हैं, डी जिसे हम टीक भी कहते हैं। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है, वन महोत्सव किससे संबंधित है? तो पेड़ लगाए जाते हैं वन महोत्सव में। ट्वेंटी एट क्वेश्चन देखते हैं, मिलीजुली खेती से क्या तात्पर्य है ना, पशुपालन और कृषि जहाँ दोनों सम्मिलित रूप से की जाती है उसे मिलीजुली खेती कह देते हैं। सोपान कृषि कहाँ की जाती है? तो ये पहाड़ों की ढलानों पर की जाती है। थर्टी क्वेश्चन है, वनों के संरक्षण के लिए एक सफल कार्यनीति आवश्यक है, है ना, तो यह है सी आंसर इसका सही होगा। वनों के सभी भौतिक एवं जैविक संकटों के संरक्षण के लिए व्यापक कार्यक्रम। थर्टी वन क्वेश्चन है, भारत के निम्न में से किस राज्य में सुंदरवन पाए जाते हैं? तो पश्चिम बंगाल में ही पाए जाते हैं, एकमात्र राज्य है। थर्टी टू क्वेश्चन, मैंग्रोव वनों पर वैश्विक तापन का क्या प्रभाव पड़ रहा है ना, ग्रीन हाउस प्रभाव का जो देखते हैं हम, तो इसका मैंग्रोव के विशाल क्षेत्र जलमग्न हो जाएंगे, है ना, जो मैंग्रोव के पेड़ उगे होते हैं दलदल या फिर समुद्री किनारे या फिर जहाँ पे होता है इस तरह का, तो वहाँ पर क्या होगा कि अगर इस तरह का जो हमारा टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा तो वो पानी में डूब जाएंगे, जिससे कि बहुत ज़्यादा नुकसान उन पेड़ों को हो जाएगा। थर्टी थ्री क्वेश्चन देखते हैं, वन के पेड़ों की छालों पर उगे मिलते हैं ना, तो वन के पेड़ों की छालों पर क्या उगे मिलते हैं? लाइकेन उगे मिलते हैं। थर्टी फोर क्वेश्चन है, उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन के वृक्षों में पुस्ता जड़ें होती हैं, है ना, तो पुस्ता जड़ें क्या होती हैं? आप इसका सही आंसर यहाँ से रीड करिए, डी आंसर इसका सही होगा। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा क्योंकि पूछा हुआ क्वेश्चन है, सी पी एफ की परीक्षा में पूछा गया था दो हज़ार पंद्रह में। थर्टी फाइव क्वेश्चन जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम कंप्लीट कर चुके हैं ना। कितने क्षेत्र पे वन होने चाहिए? थर्टी थ्री पे। एमपी मध्य प्रदेश पीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए चैप्टर अगला कवर करते हैं दोस्तों, जो चैप्टर हमको इंपॉर्टेंट लग रहा है, हम यहाँ से लगभग छः चैप्टर अब तक कंप्लीट कर चुके हैं। तो फॉरेस्ट गार्ड की दृष्टि से जितने भी चैप्टर इंपॉर्टेंट बनते हैं हम सब इस वीडियो में कवर करेंगे और वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होगा। तो चलिए चैप्टर सेवन को कवर करते हैं। अगला चैप्टर देखते हैं, अगला चैप्टर देखते हैं दोस्तों प्रदूषण वाला।
तो यहाँ से लगभग हम 50 क्वेश्चन कवर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, है ना। कुछ कारक दे रखे हैं और उनके रोग दे रखे हैं आगे, है ना। तो ये सुमेलित नहीं है, सही सुमेलित आप लोगों को करना है ये। चलिए हम आंसर बता देते हैं। डी वाला सही हो जाएगा इसका, है ना, ए का सेकंड, यानी आर्सेनिक से किस तरह का रोग फैल जाता है, मिलिनोसिस, सेकंड वाला ठीक हो जाएगा। बी का फोर्थ, तो बी का फोर्थ हो जाएगा दोस्तों, फ्लोराइड से कौन सा रोग हो जाता है, सिलिकोसिस हो जाता है। सी का फर्स्ट हो जाएगा, धूल के कण से हो जाता है दोस्तों फ्लोरोसिस, और ध्वनि से हो जाता है थर्ड वाला। तो ये इसका सही मैच है। चलिए अगला क्वेश्चन कवर करते हैं। क्वेश्चन सेकंड है, जल संरक्षण के लिए दिए गए कथनों में से कौन कथन असत्य है ना। तो ए आंसर इसका गलत है, जल एक गैर नवीनीकरण स्रोत है। चलिए थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी निम्नलिखित में से कौन सी गैस रक्त में उपस्थित हीमोग्लोबिन से आसानी से संयोग करती है ना, तो कार्बन मोनोऑक्साइड कर लेती है। फोर्थ क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से भारत का वह कौन सा क्षेत्र है जो मृदा अपरदन में सर्वाधिक प्रभावित है ना, तो उत्तर प्रदेश का तराई का जो क्षेत्र है। चलिए क्वेश्चन फाइव देखते हैं। फाइव कह रहा है दुर्गो एक गांव में रहती है, है ना, दुर्गो एक गांव में रहती है एवं जलावन में लकड़ी या गाय के गोबर का प्रयोग करती है। उसे विगत तीन महीनों में खांसी एवं फेफड़ों में कफ का जमाव हो गया है, इसका कारण क्या है? तो अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, सीटेट 2012 में पूछा गया है। तो इसका जो मुख्य कारण है वो डी वाला है ना, जलावन से निकले धूल के कण उसके श्वसन तंत्र में जमा हो गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन सिक्स है, इस क्वेश्चन को आपने काफ़ी बार परीक्षाओं में देखा होगा। भोपाल गैस त्रासदी संबंधित थी, है ना, तो भोपाल गैस त्रासदी में कौन सी गैस लीक हुई थी, तो ये थी मिथाइल आइसोसाइनाइड। चलिए सेवन क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से कारक समुद्र में जल विस्तार के लिए उत्तरदायी हैं? तो कार्बन डाई ऑक्साइड इसका सही आंसर है। चलिए एट क्वेश्चन को देखते हैं। अम्लीय वर्षा में निम्नलिखित में से क्या अधिकतम मात्रा में होता है? तो H two S O four sulphur dioxide अधिक मात्रा में रहता है। नाइन क्वेश्चन को देखते हैं। हमारे देश के शहरों में वायु गुणवत्ता सूचकांक है ना, एयर क्वालिटी इंडेक्स का परिकलन करने में साधारणतः निम्नलिखित वायुमंडलीय गैसों में से किनको विचार में लिया जाता है? तो किनको विचार में लिया जाता है? दूसरा, तीसरा और चौथा कारण इसका मुख्य रूप से प्रभावी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं टेन, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य शीतलक के रूप में प्रयुक्त होता है? तो क्या होता है? फ्रेऑन होती है। इलेवन क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से अम्ल वर्षा के लिए कौन सा उत्तरदायी है ना, तो अम्ल वर्षा के लिए एनओ और एसओ टू होता है।
ट्वेल्व क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण की प्रमुख विशेषताएं हैं ना? तो नदी बेसिन योजना एवं प्रबंधन की एक इकाई है, तो ए आंसर ठीक होगा यहाँ से। चलिए थर्टीन क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जैव निम्नीकरण है, है ना? तो जैव निम्नीकरणीय जो होता है रबर होती है, डी आंसर हो जाएगा। चलिए फोर्टीन क्वेश्चन को देखते हैं, भारत में कुछ भागों में पेयजल में पेयजल में निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषक पाए जाते हैं? तो देखिए पहला, दूसरा और फाइव, पहला, दूसरा और पांचवा, इसका सही आंसर हो जाएगा पहला, दूसरा और पांचवा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना, सूची ऑलरेडी सुमेलित है दोस्तों, आप इसको देख लीजिए क्वेश्चन फिफ्टीन को। चलिए सिक्सटीन क्वेश्चन को देखते हैं, वातावरण में मीथेन उत्सर्जन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी कारक है? तो क्या है मीथेन उत्सर्जन के लिए? आर्द्र भूमि, जो दलदली भूमि होती है वहाँ से मीथेन का रिसाव होता रहता है, वहाँ मीथेन बनती रहती है। क्वेश्चन सेवनटीन थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, चूंकि एसएससी सीपीओ दो हज़ार दस में भी पूछा गया है, तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे और इसका सही आंसर फाइंड आउट करेंगे। क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसके उत्सर्जन के नियंत्रण को वायु गुणवत्ता का आधार बनाया गया है एवं जिसे national ambient air quality standard, जिसे हम N A A Q S कहते हैं, जो केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड एवं आई I T Kanpur द्वारा निर्धारित किया गया है, विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा तय मानक एवं यूरोपियन संघ द्वारा भी स्वीकार्य मानक है। तो उसको हम देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, ठीक है ना। तो किसका उत्सर्जन के नियंत्रण की बात चल रही है, नाइट्रोजन के ऑक्साइड की। ध्यान रखना क्वेश्चन अच्छा है, ऐसे क्वेश्चन कई बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन 18 है, निम्नलिखित में से कौन कौन सी गैसें वातावरण में अम्लीय वर्षा का काम करती हैं, यानी कि अपना अहम योगदान देती हैं? तो कौन सी है? पहली सल्फर डाइऑक्साइड है और दूसरी दूसरी जो है नाइट्रोजन के ऑक्साइड होते हैं, जिसे हम एनओ कहते हैं। 19 क्वेश्चन है, मरकरी विषाक्तता से मानव में कौन सा रोग हो जाता है? तो मरकरी की विषाक्तता से हो जाता है मिनी माता, है ना, जिसे मिनी माटा के नाम से भी जानते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या एसओ टू प्रदूषण का सर्वोत्तम सूचक है, है ना? तो एसओ टू प्रदूषण का सर्वोत्तम सूचक होते हैं लाइकेन। ट्वेंटी वन क्वेश्चन को देखते हैं, पीने वाले जल में एंटामीबा हिस्टोलिटिका की उपस्थिति निम्नलिखित में से किसका सूचक है? तो बैक्टीरिया प्रसार का सूचक है, यानी कि इसमें बैक्टीरिया फैल चुका है। ट्वेंटी टू क्वेश्चन को देखते हैं, जब चमड़ा उद्योग द्वारा अपव्यय पदार्थों को नदियों में प्रवाहित किया जाता है तो इससे जल प्रदूषण फैलता है, इससे मानव स्वास्थ्य पर पड़ने वाले प्रभावों को क्या कहते हैं ना? तो इनको क्या कहते हैं हम? सामाजिक कीमत कहते हैं। ध्यान रखना, अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इस तरह का क्वेश्चन जरूर से बनता है परीक्षाओं में। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री देखते हैं, जल में तैरते हुए अघुलनशील पदार्थों को निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया के द्वारा निकाला जाता है ना? तो इसे हम क्या कहते हैं? कोआगुलेशन। क्या कहते हैं? कोआगुलेशन। ये आंसर ठीक होगा। चलिए ट्वेंटी फोर क्वेश्चन को देखते हैं, अम्लीय वर्षा से वन संपत्तियों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है क्योंकि इसमें उपस्थित रहता है। क्या रहता है? सल्फ्यूरिक अम्ल। 25 क्वेश्चन को देखते हैं। जल में लोह धातु एवं मैग्नीज को किस विधि द्वारा अलग किया जाता है? तो किसके द्वारा अलग किया जाता है? फिल्ट्रेशन के माध्यम से। चलिए 26 क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से किस स्रोत से प्राप्त जल में क्लोराइड की मात्रा अपेक्षाकृत अधिक पाई जाती है? तो किसमें पाई जाती है दोस्तों? भूमिगत जल में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, गोबर गैस में सर्वाधिक ज्वलनशील गैस है, तो मीथेन होती है। 28 क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से किससे मृदा अपरदन की क्रिया नहीं होती? तो अपवाहन से नहीं होती है। चलिए 29 क्वेश्चन है, श्वसन क्रिया के दौरान बाहर निकली वायु में कार्बन डाइऑक्साइड कितनी होती है? तो चार प्रतिशत होती है। इस क्वेश्चन को हम कई बार रिपीट कर चुके हैं और अब आपको याद भी हो गया होगा। थर्टी क्वेश्चन देखते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड किस सीमा तक की रेडियो सक्रियता को अवशोषित करती है, है ना? तो किसको करती है दोस्तों? जो ए विकल्प में लिखा है देखिएगा, 5.5 से 7 माइक्रॉन्स तक, है ना। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है दोस्तों, तो आप इसको सुमेलित कर लीजिए, हम थोड़ा सा हल्का कर दे रहे हैं। ए आंसर यहाँ से बिल्कुल ठीक होगा। मिथाइल आइसोसाइनाइड से जो फैला था दोस्तों, भोपाल गैस दुर्घटना में जो फैली थी वो मिथाइल आइसोसाइनाइड थी, तो चौ डी का आप फर्स्ट से मेल कर लीजिएगा, है ना। तो डी का फर्स्ट से, तो ए आंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा यहाँ से। चलिए थर्टी टू क्वेश्चन को देखते हैं। थर्टी टू क्वेश्चन है, निम्न में से कहाँ आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषण सर्वाधिक है? तो पश्चिम बंगाल में देखा जाता है। इस क्वेश्चन को ध्यान रखना, पीसीएस 2015 में पूछा गया यूपी में। थर्टी थ्री क्वेश्चन को देखते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड का मुख्य स्रोत क्या है? तो ईंधन के रूप में जलाते हैं जो लकड़ियाँ हम, है ना, वो सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड निकालती हैं। एरोसॉल क्या होते हैं? तो हवा में तैरते हुए ठोस पदार्थ होते हैं ना, जिन्हें हम एरोसॉल कहते हैं। थर्टी फाइव क्वेश्चन, वैसे अपशिष्ट जिनकी प्राप्ति जल मल द्वारा होती है क्या कहलाते हैं? सैनिटरी अपशिष्ट कहलाते हैं। थर्टी सिक्स क्वेश्चन को देखते हैं, आवासीय क्षेत्रों के लिए ध्वनि की तय सीमा होनी चाहिए। देखिए ये क्वेश्चन बहुत ध्यान से समझिए, इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो 45 डेसिबल हो जाएगा। ये क्वेश्चन जो पूछा गया था चकबंदी लेखपाल यूपी 2015 के जो एग्जाम हुआ था उसमें भी पूछा गया था ये क्वेश्चन, और सीटेट 2010 में पूछा गया, यानी कम से कम 10-10 परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछा गया है। बहुत ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को। चलिए थर्टी सेवन क्वेश्चन देखते हैं, मोटर गाड़ी से निकलने वाले धुओं में किस तत्व की उपस्थिति के कारण दिमागी बीमारी हो जाती है? तो लेड होता है ना, जिसे हम पीबी कहते हैं। कई बार ऐसा भी आ जाता है लेकिन पीबी, तो आपको वो लेड ही समझना है, इसका सही आंसर हो जाएगा लेड। चलिए थर्टी एट क्वेश्चन को देखते हैं, नाइट्रो नाइट्रेट युक्त भोजन एवं जल के उपभोग से निम्नलिखित में से किस प्रकार की बीमारी होती है? तो कौन सी हो जाती है? मिनी माता हो जाती है दोस्तों।
इसको देख कंफर्म करते हैं इस क्वेश्चन को, 38 को एक सेकंड का समय दें। हम्म, सही आंसर है इसका मिनी माता, बिल्कुल। और मिनी माता जो फैलता है तो वो आपको पता पारे से भी फैलता है, मरकरी से। चलिए अगला क्वेश्चन है 39, अति लेड विषाक्तता क्या कहलाता है, है ना? ये क्वेश्चन है अति लेड विषाक्त क्या कहलाता है ना, तो फिल्म बीस्म कहलाता है ये, है ना, फिल्म बीम्स बीस्म, बी आंसर ठीक होगा इसका। चलिए 40 क्वेश्चन को देखते हैं। डी डी टी के जल में घुलनशीलता एवं जमाव से पेलिकन बत्तखों की संख्या में कमी आई है, इसके क्या कारण है, है ना। तो इसके देखिए मुख्य कारण क्या क्या हो सकते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। बत्तखों के अंडे का जो बाह्य आवरण में कैल्शियम की कमी, जिसके कारण अंडे कमजोर हो जाते हैं और पानी में टूट जाते हैं, इस वजह से बच्चे पैदा यानी कि बच्चे आगे विकास नहीं कर पाते हैं, तो इसका ये मुख्य कारण है। चलिए 41 क्वेश्चन को देखते हैं। अम्लीय वर्षा निम्नलिखित में से किन कारणों से होती है, है ना। तो इस क्वेश्चन को भी हमने किया था, है ना, एन ओ टू और एस ओ टू की अधिक उपस्थिति के कारण ऐसा होता है। चलिए 42 क्वेश्चन को देखते हैं। बड़े शहरों में किसकी उपस्थिति के कारण प्रदूषण होता है? तो लेड की, है ना, सबसे ज़्यादा मोटर गाड़ियों से निकलता है ये लेड, मोटर वाहन जो होते हैं। चलिए 43 क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन दोस्तों परीक्षा में पूछा गया है, लेखपाल की परीक्षा में पूछा गया था 2015 में, चकबंदी। पीने योग्य जल में आर्सेनिक की क्या मात्रा होनी चाहिए, है ना। तो पी आर्सेनिक की मात्रा देखिए बिल्कुल ख़त्म नहीं की जा सकती, जो जल हम अंडर नीचे से निकालते हैं ज़मीन के, उस पानी में बिल्कुल लेड आर्सेनिक की मात्रा को ख़त्म नहीं किया जा सकता, लेकिन अगर मात्रा है तो 0.05% है तो वो पानी पीने के लायक होगा। तो सी आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से। चलिए 44 क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक द्वितीयक प्रदूषक नहीं है, है ना। तो द्वितीयक प्रदूषक नहीं है दोस्तों सल्फर डाइऑक्साइड। 45 क्वेश्चन को कवर करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा गैसीय वायु प्रदूषक नहीं है? तो नहीं है हाइड्रोकार्बन। 46 क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित पर विचार कीजिए और उपरोक्त में से किसका उत्सर्जन तापीय विद्युत संयंत्र में कोयले को जलाने में होता है? तो समझ के चलिए इस क्वेश्चन को। तो पहला दूसरा दोस्तों इसके कारण हो जाएंगे, पहला दूसरा और तीसरा। तो डी आंसर ठीक हो गया यहाँ से। पीसीएस 2011 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। चलिए 47 क्वेश्चन को देखते हैं। 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को, इस क्वेश्चन को भी हमने अभी कवर किया है ना, मिथाइल आइसोसाइनाइड से ये हुआ था। तो कहाँ है मिथाइल आइसोसाइनाइड? बी डी वाले में। चलिए 48 क्वेश्चन को देखते हैं। अम्लीय वर्षा होती है, है ना। तो इस क्वेश्चन को भी हमने अभी कंफर्म कर लिया है। ये क्वेश्चन इसलिए बार बार आ रहा है क्योंकि बार बार अलग अलग परीक्षाओं में पूछा गया है। 49 क्वेश्चन को देखते हैं।
थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, इसको आप अच्छे से पढ़िए। ईंधन के रूप में कोयले का उपयोग कर, करने वाले शक्ति संयंत्रों से प्राप्त फ्लाई ऐश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो पहला, दूसरा बिल्कुल ठीक है दोस्तों, यहाँ से आप पढ़िए पहले वाले को। पहले में लिखा है फ्लाई ऐश का उपयोग भवन निर्माण के लिए ईंटों के उत्पादन में किया जाता है। अच्छा, दूसरा कारण है फ्लाई ऐश का उपयोग कंक्रीट के कुछ पोर्टलैंड सीमेंट अंश के स्थानापन्न, जिसे हम रिप्लेसमेंट भी कहते हैं, के रूप में किया जा सकता है ना। तो पहला और दूसरा दोनों ही ठीक है दोस्तों। यहाँ से फिफ्टी क्वेश्चन देखते हैं, जो कि प्रदूषण का हमारा लास्ट, इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है। जल प्रदूषण स्तर को बताने वाला सर्वाधिक सामान्य सूचक जीव कौन सा है ना? तो कौन सा? ई कोलाई है। तो यहाँ से दोस्तों प्रदूषण से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते थे आपके फॉरेस्ट गार्ड के लिए, वो फिफ्टी क्वेश्चन हमने यहाँ से उठाए हैं। चलिए अब कवर करते हैं दोस्तों, एक लास्ट चैप्टर रहेगा जो हमारी इस वीडियो का लास्ट चैप्टर होगा। तो फॉरेस्ट गार्ड के लिए हमने लगभग लगभग दस चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं यहाँ से, नौ ये हो चुके हैं और दसवां चैप्टर अब हम कंप्लीट करने वाले हैं। तो देखते हैं अगले चैप्टर को। अगला चैप्टर है दोस्तों हमारा वन्य जीव संरक्षण। यहाँ से हम कवर करेंगे ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन को। सभी क्वेश्चन परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट रहेंगे, जैसा कि हम पहले ही बता चुके हैं। तो चैप्टर को बहुत ध्यान से देखिए। आप क्वेश्चन को देख ही रहे होंगे, I S, P C S, S S C, R A S है ना, राजस्थान जैसी परीक्षाओं में पूछे गए हैं, यानी कि राजस्थान सिविल सर्विस परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन है सभी। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल वनस्पति संरक्षण हेतु स्व स्थानीय पद्धति नहीं है, है ना? तो नहीं है दोस्तों वनस्पति उद्यान। बी आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से। चलिए क्वेश्चन देखते हैं सेकंड, काजीरंगा किस लिए माना जाता है? तो काजीरंगा दोस्तों गैंडों के लिए प्रसिद्ध है, आपको पता होगा। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। तो देखिए सूची इसको कर लीजिए, है ना, एक तरफ राष्ट्रीय उद्यान दे रखे हैं और दूसरी तरफ जिले दे रखे हैं। कहने का मतलब ये कौन सा राष्ट्रीय उद्यान किस जिले के अंतर्गत आता है। तो ए वाले का सही आंसर जैसलमेर में आता है, राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर में आता है ना। ताला छापर जो आता है भरतपुर में आता है, फूलवाड़ी की नाल चूरू में आता है और बंद बरेड़ा उदयपुर में आता है। ये सभी राजस्थान के दे रखे हैं। तो सी सी से इसको आप मैच कर लीजिए, बिल्कुल ठीक है ये। क्वेश्चन फोर दे रखा है, निम्नलिखित रक्षित क्षेत्रों पर विचार कीजिए, है ना। तो बांदीपुर, भीतरकनिका, मानस और सुंदरबन। वो पूछ रहा है कि उपयुक्त में से कौन से बाघ आरक्षित क्षेत्र घोषित हैं, है ना। तो पहला, तीसरा और चौथा, पहला, तीसरा और चौथा, ये किसके लिए आरक्षित हैं? बाघों के लिए आरक्षित हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन भी बनते हैं, आप ध्यान रखना। चूँकि फॉरेस्ट गार्ड की परीक्षा है तो वन्य जीव संरक्षण से तो क्वेश्चन अच्छे खासे आपके बनेंगे। तो पर्यावरण वाली वीडियो आप लोगों के लिए देना इसलिए जरूरी थी। लगभग पौने दो घंटे की वीडियो रहेगी, आप इस वीडियो को पूरा देख करके परीक्षा में जाना है आप लोगों को, चाहे वो राजस्थान वाले हों, दिल्ली वाले हों या फिर यूपी फॉरेस्ट गार्ड वाले हों या फिर छत्तीसगढ़ वाले हों, कहीं का भी फॉरेस्ट गार्ड की परीक्षा देने जा रहे हैं आप, तो वीडियो को बहुत ध्यानपूर्वक देखकर जाइए।
फाइव क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से किस देश में उसके कुल क्षेत्र, इस क्वेश्चन को तो हमने कई बार कवर कर लिया, पीछे भी हमारे पास ये कई बार आ चुका है क्वेश्चन, है ना। तो ये आइसलैंड के पास है, है ना, तीस परसेंट से अधिक जो क्षेत्र राष्ट्र, अच्छा क्वेश्चन ही अलग है थोड़ा सा, सॉरी। निम्नलिखित में से किस देश में उसके कुल क्षेत्रफल का तीस परसेंट से अधिक क्षेत्र राष्ट्रीय पार्क के लिए अं-, के अंतर्गत आता है, है ना। तो ये राष्ट्रीय पार्क है, हम समझ रहे थे ये वन वाला आ गया कि कितने भाग पर वन, वो वाला क्वेश्चन था। तो ये आइसलैंड है दोस्तों, है ना, तीस परसेंट से अधिक क्षेत्र जो राष्ट्रीय पार्क के अंतर्गत आता है किसका, ये आइसलैंड का। चलिए चलिए क्वेश्चन सिक्स देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में बाघ संरक्षित परियोजना नहीं है, है ना। तो देखिए दुधवा भी है, कान्हा भी है और मानस भी है, चिल्का नहीं है, चिल्का तो एक झील है। क्वेश्चन सेवन देखते हैं, एंटीलोपो, ऑरिक्स और चुरू के बीच क्या अंतर है, है ना। तो देखिए ए वाले में जो अंतर दे रखा है दोस्तों, यही एक अंतर, ऑरिक्स गर्म और शुष्क क्षेत्रों में रहने के लिए अनुकूलित हैं, जबकि चीरू ठंडे उच्च पर्वतीय घास के मैदान और आर्द्र मरुस्थलीय क्षेत्रों में रहने के लिए जाने जाते हैं। तो ए आंसर ठीक होगा यहाँ से सेवन का। चलिए एट क्वेश्चन पे विचार करते हैं, कह रहा है निम्नलिखित पर विचार कीजिए। तो देखिए काली गर्दन वाला सारस, चीता, उड़न गिलहरी, हिम तेंदुआ, उपयुक्त में से कौन से भारत में प्राकृतिक रूप में पाए जाते हैं, है ना। तो कौन पाए जाते हैं? पहला पाया जाता है एक तो काली गर्दन वाला सारस, और तीसरा पाया जाता है उड़न गिलहरी, और चौथा पाया जाता है हिम तेंदुआ, है ना। तो ये भारत में पाए जाने वाले प्राकृतिक रूप में पाए जाते हैं। चलिए अगला देखते हैं। अगला कह रहा है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये असम में स्थित है ना, जो कि गैंडों के लिए अभी हमने डिस्कस किया था इस क्वेश्चन को। टेन क्वेश्चन देखते हैं, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो कौन सा? कार्बेट नेशनल पार्क है। चलिए इलेवन क्वेश्चन देखते हैं, भारत में गिद्धों की कमी का अत्यधिक प्रमुख कारण क्या है, है ना। तो भारत में गिद्धों की कमी आई, इस क्वेश्चन को शुरू में भी हमने डिस्कस किया था, है ना। तो जानवरों को दर्द निवार निवारक जो दवा दी जा रही है उसके देने से गिद्ध जो उसका गोश्त खाते हैं तो उससे उनको दिक्कत होती है, जिससे कि उनकी संख्या में कमी आने लगी धीरे धीरे। ट्वेल्व क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित नेशनल पार्कों में से किस एक की जलवायु उष्ण कटिबंधीय से उपोष्ण, शीतोष्ण और आर्कटिक तक परिवर्तित होती है, है ना। तो ये होती है नेवरा वैली नेशनल पार्क की, है ना। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों डी वाला है, ना कि सी वाला है, है ना, नामदफा नेशनल पार्क की। चलिए थर्टीन क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक पर्यावरणीय परिवर्तन के प्रति सर्वाधिक संवेदनशील है, है ना। तो कौन है दोस्तों इसका सही आंसर? उभयचर।
ए आंसर सही होगा। चलिए फोर्टीन क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित पशु समूह में से कौन सा एक बदलती हुई पर्यावरणीय दशाओं में स्थिर देह तापमान बनाए रखता है? तो कौन रखते हैं दोस्तों? सरीसृप रखते हैं ना। सरीसृप में कौन कौन आ जाते हैं? सांप आ जाते हैं, है ना, छिपकली वगैरह जो आ जाती हैं। तो ये सब किस में आते हैं? सरीसृप वर्ग में आते हैं। चलिए फिफ्टीन क्वेश्चन को देखते हैं। जैव विविधता अपेक्षाकृत कहाँ, अपेक्षाकृत रूप से कहाँ समृद्ध होती है ना? तो कहाँ पर होती है? उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में होती है। तो ए आंसर ठीक होगा यहाँ से। चलिए सिक्सटीन क्वेश्चन को देखते हैं। संकटग्रस्त प्रजातियों को किस रंग की डेटा बुक में दर्शाया जाता है? तो संकटग्रस्त प्रजातियां जो है ना, संकट में चल रही हैं, उनको किस में रखा जाता है? लाल बुक में रखा जाता है ना, red data book. Seventeen question, Keibul Lamjao जो विश्व का एक अकेला तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? मणिपुर में है। चलिए एटीन क्वेश्चन, निम्न में से कौन कौन सी स्थानीय जाति है ना? तो निकोबार कपोत एक स्थानीय जाति है। नाइनटीन क्वेश्चन को देखते हैं। झील अथवा तालाब की सतह जल पर पादप प्लवक के तेजी से बढ़ने वाले पुंज को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं उसको? जल प्रस्फुटन कहते हैं। चलिए ट्वेंटी क्वेश्चन देखते हैं। रेड डाटा बुक उन जातियों के बारे में जानकारी देती है जो संकटाग्रस्त हैं, है ना, संकटग्रस्त हैं। तो बी आंसर ठीक होगा। ट्वेंटी वन क्वेश्चन को देखते हैं। टाइगर परियोजना किस वर्ष शुरू की गई थी? तो ये शुरू की गई थी उन्नीस सौ तिहत्तर में। अगला क्वेश्चन देख, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित भारतीय प्राणी जात पर विचार कीजिए, है ना, उपयुक्त में से कौन सा संकटग्रस्त चल रहा है इनमें से? तो देखिए कौन सा संकटग्रस्त है। पहला है घड़ियाल, दूसरा है चर्मपीठ, है ना, लेदरबैक टर्टल जिसे हम कहते हैं, और तीसरा है दोस्तों अनूप मृग। यानी कि ये तीनों ही हैं, ये तीनों ही संकटग्रस्त चल रहे हैं भारत में। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी थ्री, शांत घाटी किस राज्य में स्थित है ना? तो साइलेंट वैली किसमें, कहाँ देखते हैं हम? केरल में स्थित है ये। चलिए ट्वेंटी फोर क्वेश्चन को देखते हैं। किसी प्रजाति को विलुप्त मात्रा कहा जा सकता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में नहीं देखी गई है चालीस वर्ष से अधिक समय तक। कोई अगर जाति नहीं देखी गई है, कोई जीव जंतु नहीं देखा गया है, तो उसको क्या मान लिया जाता है कि वो दुनिया से विलुप्त हो चुका है। क्लियर हो गया। चलिए अगला ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन को देखते हैं। निम्न में से कौन सा सागरीय राष्ट्रीय उद्यान है, है ना? तो निम्न में से सागरीय राष्ट्रीय उद्यान कौन सा? मन्नार की खाड़ी है। इनमें से, इन चारों में से देखें तो।
लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों आज की वीडियो का हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता के लिए संकट हो सकते हैं, है ना। तो जैव विविधता के लिए संकट हो सकते हैं दोस्तों वैश्विक तापन है, आवास का विखंडन और विदेशी जाति का संक्रमण, ये तीनों ही कारण मुख्य रूप से प्रभावी हो सकते हैं। पहला, दूसरा और तीसरा। यहाँ से दोस्तों हमने 10 चैप्टर कंप्लीट किए हैं लगभग, और सभी चैप्टर फॉरेस्ट गार्ड की जो परीक्षाएं लगी हुई हैं, ये उत्तर प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड या फिर दिल्ली की जो फॉरेस्ट गार्ड की परीक्षाएं लगी हुई हैं उनको देखते हुए तैयार की गई है। आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा। इसके बाद भी हम वन्य संरक्षण से संबंधित वीडियो को लेकर के आएंगे, यानी कि पर्यावरण से वीडियो को लेकर के आएंगे। लेकिन हम यहाँ पर आपको ये दिखाना चाहते थे कि इसमें किस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। आपने देखा होगा कि कोई भी क्वेश्चन आपने ऐसा कवर नहीं किया है कि जो परीक्षा में ना पूछा गया हो। प्रत्येक क्वेश्चन परीक्षा में कम से कम एक वरना 2 से 3 बार ज़रूर पूछा गया है। इस वीडियो को अगर आपने यहाँ तक देखा है और आप मेरी बात को सुन रहे हैं तो आप समझ के चलिए कि आप बहुत करीब हैं अपनी फॉरेस्ट गार्ड की जॉब की। और यहाँ तक अगर आप वीडियो पे पहुँचे हैं तो आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा और आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं। वैसे तो हम हर टॉपिक पे वीडियो देंगे आपको, क्योंकि फॉरेस्ट गार्ड की हम बहुत सीरियस तैयारी कर रहे हैं। अगर आप हमारे ग्रुप में आना चाहते हैं, अगर आप हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं व्हाट्सएप के, तो उसका नंबर सत्तर अस्सी चौदह उन्नीस तैंतीस है। ये ग्रुप सिर्फ फॉरेस्ट गार्ड के लिए बना हुआ है दोस्तों। टारगेट तैयारी चलती है, current affair, newspaper, English, Hindi, NCERT, बहुत ज़्यादा मटेरियल हम इसमें प्रोवाइड कराते हैं। तो यदि आप इंटरेस्टेड हैं फॉरेस्ट गार्ड में जाने के, कहीं का भी फॉरेस्ट गार्ड आपने फिल किया हुआ है, तो आप इस ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वरना आप हमारी फ्री क्लासों में भी हम आपको इतना कंटेंट दे देंगे कि आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। कुछ क्वेश्चनों में अगर आपको डाउट हो तो आप हमें कमेंट्स करके निसंकोच बता सकते हैं, उनको हम करेक्ट कर देंगे। बाई मिस्टेक अगर हमने किसी का आंसर गलत बता दिया हो तो। बाकी आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।